चलिए, तो आज अब हम नेक्स्ट चैप्टर डिस्कस करेंगे और वो जो है assessment, audit, search, seizure, departmental power. ठीक है, तो यस बेटा, बड़ा मज़ेदार डिस्कशन है और ये थ्योरेटिकल डिस्कशन जो है मैंने ये चार्ट में पूरा कंप्लीट कवर किया है। फिर फिर से कहूँगा, हर एक पॉइंट ये चार्ट में मैंने कवर किया है, इसलिए आपको इस चार्ट के अलावा ओनली क्वेश्चन पढ़ना है, बाकी कुछ भी ऐसे पढ़ने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे आप जो है ओके, तो आप पे जो आ, आ, आपको जो ये या डिस्कशन होगा इसमें हर पॉइंट्स पे ख्याल रखना है। एग्जाम में भी पॉइंट वाइज मैनर में आपने इस तरह से लिखा तो चलेगा। <laughs> चलिए स्टार्ट करें। Are you ready? Assessment, audit, search and seizure, done. तो सबसे पहले मैं डिपार्टमेंट की पावर को दो पार्ट में डिवाइड करता हूं, एडमिनिस्ट्रेटिव पावर और इन्वेस्टिगेटिव पावर। मतलब डिपार्टमेंट आपके ऊपर चेक रखेगा एडमिनिस्ट्रेटिव एंगल से कि आपके रिटर्न वगैरह, स्क्रूटिनी, रिकॉर्ड्स, ये सब बुलाएगा। और एक इन्वेस्टिगेटिव मतलब इंस्पेक्शन, सर्च और सीजर आपके प्रीमाइस पे आके वहां पे वो वेरिफिकेशन, इंस्पेक्शन, रेड वगैरह कैरी आउट करेगा। एडमिनिस्ट्रेटिव पावर में जहां तक है वो मोस्टली रिकॉर्ड बेस्ड जाएगा, डॉक्यूमेंट्स बेस्ड जाएगा, रिटर्न बेस्ड जाएगा। यानी एडमिनिस्ट्रेटिव पावर में रिटर्न और G S T R one two वगैरह जो आपके स्टेटमेंट है, रिटर्न स्टेटमेंट, रिकॉर्ड्स, इसके स्क्रूटिनी पे ज़्यादा एम्फोसाइज करेगा, इनके ऑडिट पे ज़्यादा एम्फोसाइज करेगा। और नेक्स्ट इन्वेस्टिगेशन मतलब उसको समझ गया कि कुछ तो छुपाया जा रहा है, has strong reason to believe. वो अगर समझ गया कि कुछ छुपाया जा रहा है तो फिर वो अपना इंस्पेक्शन, इन्वेस्टिगेशन, सर्च चालू करेगा। पर ये कहां से पता चलेगा कि उसने कुछ छुपाया है? तो उसके लिए नो डाउट पहले एडमिनिस्ट्रेटिव पावर ही यूज करनी पड़ेगी और यहां से फिर वो इंस्पेक्शन वगैरह में और सर्च सीजर में जाएगा। ठीक है, तो यहां मैंने दो चैप्टर को कंबाइन किया हुआ है, एक असेसमेंट और ऑडिट, दूसरा इंस्पेक्शन, सर्च और सीजर। ये दो चैप्टर इस चार्ट में कनेक्ट हुए, इसलिए अगर आप ओपन करोगे तो ये दोनों कनेक्टेड मैंने ऊपर और नीचे के पेजेस पे लिया है। इतना पढ़ लो, दैट्स इनफ। अब अगर आप पढ़ोगे ध्यान से तो आप रियली, मैं अपनी तारीफ नहीं कर रहा हूं और मैं करना भी नहीं चाहता हूं क्योंकि मेरा काम है जस्ट इजी वे में आपको यहाँ पे कर देना, लेकिन आप मुझे जरूर याद करोगे कि सर ने बहुत ही समरी में और पॉइंट वाइज मैनर में और हर पॉइंट इसमें कवर करके रखा हुआ है। ठीक है, ठीक है ना। ओनली असेसमेंट और ऑडिट भी पढ़ के आओगे तो डोंट वरी, ये मैं समझाऊंगा तो समझ जाएगा। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए, तो सबसे पहले हम एडमिनिस्ट्रेटिव पावर में आते हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव पावर को मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, असेसमेंट करना, ऑडिट करना और जनरल एक्सेस। मेरा वर्ड समझ लो, जनरल एक्सेस टू प्रीमाइसेस, यानी कोई इन्वेस्टिगेशन या कुछ आपने छुपाया है उसको ढूंढने के लिए नहीं, भाई जनरल आया है चलो देख लेते हैं, इंस्पेक्शन कर लेते हैं, सब ठीक चल रहा है ना, हमारे पास कोई रीजन नहीं है कि आपने कुछ छुपाया और अब उसको ढूंढ के निकालना है। ओके, इंस्पेक्शन और जनरल एक्सेस, एक्सेस में क्या फर्क है? इंस्पेक्शन मतलब I have reason to believe कि कुछ तो छुपाया गया है और मुझे वो ढूंढ के निकालना है, उसको कहते हैं इंस्पेक्शन। ठीक है, और एक्सेस मतलब जस्ट ज, ज, सब कुछ ठीक चल रहा है चेक करने के लिए, उसको कहते हैं जनरल एक्सेस। <laughs> नहीं बेटा, मुझे मेरी तारीफ कम अच्छी लगती है। <laughs> तो चलिए, मैं अपना रोल प्ले कर रहा हूँ जिसके लिए आप मुझे ज्वाइन किए हो, और मैं अपना रोल अच्छे से प्ले करूँ, बस इतना ही मेरा यहाँ पे ऑब्जेक्ट है। Your satisfaction is my big asset. ठीक है, अब असेसमेंट में आते हैं। असेसमेंट की डेफिनेशन क्या है? Assessment means determination of tax liability under this act, may be self assessment, reassessment, provisional assessment, summary assessment और बेस्ड जजमेंट असेसमेंट। सब टाइप के असेसमेंट हम यहाँ देख रहे हैं। जनरली गवर्नमेंट, अ, कोई भी डेमोक्रेसी में ये कहती है कि हम आप पे विश्वास रखते हैं, पहला टैक्स जो लायबिलिटी आप खुद ही डिटरमाइन करके दो, यानी पहला कंसेप्ट होता है सेल्फ असेसमेंट। हम आप पे पूरा विश्वास रखते हैं, आप सेल्फ असेसमेंट करके हमें एक रिटर्न दो और रिटर्न में बताओ कि आपने कैसे किया है। पहला चांस आपका। हमारे साथ धोखा मत करना, हमारे साथ धोखा किया तो फिर हम आगे आपको स्क्रूटिनी और समरी में छोड़ेंगे नहीं, और वहां से फिर हम इंस्पेक्शन, सर्च, सीजर, ऑडिट की पावर भी ले सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले मैंने इस असेसमेंट को दो पार्ट में डिवाइड किया, आप रजिस्टर्ड हो और आप अनरजिस्टर्ड हो। ध्यान सुनिएगा, आप रजिस्टर्ड हो और अनरजिस्टर्ड हो। अगर आप अनरजिस्टर्ड हो तो क्या होगा, थोड़ा हम बाद में देखेंगे, पहले तो देखते हैं आप रजिस्टर्ड पर्सन हो। रजिस्टर्ड पर्सन के लिए दो यहाँ पे असेसमेंट दिए हैं। पहला, इसमें भी दो पार्ट की है, आप रिटर्न फाइल कर रहे हो रजिस्टर्ड होने के बाद, और आप रिटर्न फाइल नहीं कर रहे हो, नॉन फिलर्स ऑफ रिटर्न हो, रिटर्न नहीं दे रहे हो। ओके, इसको ना ऐसे रूम में बिल्कुल ऐसे डांस करते हुए पढ़ रहा, रजिस्टर्ड हो नहीं हो, रिटर्न फाइल कर रहे हो नहीं कर रहे हो। तो अभी तो सीधा सीधा लेके चलते हैं कि ऑनेस्ट बंदा है, रजिस्टर्ड भी है, रिटर्न भी फाइल करता है, तो वो केस में आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे क्या, तो सेल्फ असेसमेंट यानी every registered person shall self assess the liability and tax payable and file the return under section 39। Law ये कहता है कि फिर आप ही खुद असेस करो आपकी लायबिलिटी और वो GSTR 3B में रिटर्न में बताओ, GSTR 3B में रिटर्न में बताओ। ठीक है, अब आपने अपना सेल्फ असेसमेंट कर लिया, अब हम इसको आगे बढ़ाते हैं। आपने अपना सेल्फ असेसमेंट कर लिया, आपने सेल्फ असेसमेंट कर, फाइल करके GSTR 1 दे दिया, थ्री, थ्री बी दे दिया वगैरह सब कुछ दे दिया।
आपके पास और एक ऑप्शन है सेक्शन 60 में, और वो है प्रोविजनल असेसमेंट। कभी-कभी क्या होता है कि आप दो बातें फिक्स नहीं कर पा रहे हो, अंडरलाइन, वैल्यू ऑफ सप्लाई और applicable rate of tax. Value क्या होनी चाहिए आप फिक्स नहीं कर पा रहे हो, क्या ये वैल्यू में ऐड होगा क्या, थर्ड पार्टी पेमेंट वैल्यू में ऐड होगा क्या, या आपने डिस्काउंट दिए हुए हैं, एग्री किए पर आगे फ्यूचर में उसको देने वाले हो, या कोई भी रीजन के वजह से वैल्यू ऑफ सप्लाई फिक्स नहीं हो पा रहा है, या ओके डीम सप्लाई ओके पैरा वन के सप्लाई है उसमें रूल 30 का वैल्यूएशन होने वाला है और रूल 30 के वैल्यूएशन में कॉस्ट अभी तक बंद नहीं पर कॉस्ट नहीं बन पा रही है, रूल 27 28 में अभी तक हमें लाइक काइंड और क्वालिटी का वैल्यू नहीं मिला है, फेयर वैल्यू नहीं मिला है, जो भी कुछ रीजन होगा, जब आप गुड्स को रिमूव कर रहे हो या सर्विस सप्लाई कर रहे हो और वैल्यूएशन नहीं कर पा रहे हो, पेंडिंग हो पा रहा है, या अप्लीकेबल रेट ऑफ टैक्स यानी आप जो है रेट आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हो, जैसे अभी मैंने एनर्जी बार का आपको एग्जांपल दिया है, तो ये केस में he shall request to proper officer by furnishing the application stating the reason thereof, okay stating the reason thereof for provisional assessment. फिर वो ऑफिसर को बताएगा इसका फायदा क्या है, मैं आपको बता देता हूँ। पहले तो प्रोसीजर समझ लो फिर फायदा बताता हूँ। आप ऑफिसर के पास जाओगे, कहोगे कि भाई मुझे प्रोविजनल असेसमेंट करना है, ये ये उसके रीजन है और इसके वजह से मैं प्रोविजनल असेसमेंट करना चाहता हूँ, ठीक है। तो रीजन, इसका फायदा ये है कि अगर फ्यूचर में आपका टैक्स आज प्रोविजनल बेसिस पे पे कर रहे हो, आज प्रोविजनल बेसिस पे पे कर रहे हो, फ्यूचर में अगर आपका टैक्स शॉर्ट हो जाए तो आपको सिर्फ इंटरेस्ट लगता है, पेनल्टी नहीं लगती है, क्योंकि आपने जो भी किया ऑफिसर को इन्फॉर्म करके किया, इसलिए आपकी वैल्यू आपने कम बता दी प्रोविजनल बेसिस पे, रेट कम बता दिया, और फ्यूचर में लाइबिलिटी आती है डिफरेंस की तो उसकी कोई पेनल्टी या लेट फी नहीं लगती, उसका सिर्फ इंटरेस्ट लगता है। ये सबसे बड़ा फायदा है प्रोविजनल असेसमेंट का। After asking necessary document, proper officer, PO मतलब लिख दो, proper officer shall accept और reject the request by an order within 90 days from the date of receipt of request. But necessary inquiry करने के बाद, ध्यान सुनिएगा, after asking necessary document proper officer shall accept और reject the request by an order. आप आपका प्रोविजनल असेसमेंट लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए वो एक्सेप्ट भी कर देगा या वो रिजेक्ट भी कर देगा। वो कहेगा नहीं नहीं ये प्रोविजनल असेसमेंट नहीं, आप तो वैल्यूएशन ऐसा कर सकते हो ना, या ये रेट ले लो बात को खत्म करो, मैं प्रोविजनल में केस नहीं लेके जाऊंगा। जो भी है वो एक्सेप्ट या रिजेक्ट करेगा within 90 days from the date of receipt of request, 90 दिन के अंदर। बॉन्ड एंड विद सिक्योरिटी, ख्याल रहे जो भी बंदा प्रोविजनल असेसमेंट कर रहा है, जो भी बंदा प्रोविजनल असेसमेंट कर रहा है उसको एक बॉन्ड देना पड़ता है, क्योंकि बॉन्ड किस लिए, गवर्नमेंट अपने आप को सिक्योर करती है कि फ्यूचर में लाइबिलिटी ज्यादा आ गई तो जब फाइनल असेसमेंट होगा तो, तो 25% of amount covered under the bond. Okay, तो बॉन्ड जो है <clears throat> वो बनेगा कि भाई ये इतने अमाउंट का, ये ऑफिसर डिसाइड करेगा कि इतने अमाउंट का बॉन्ड आप एग्जीक्यूट करो और इसकी 25% सिक्योरिटी हमें दो, कोई एफडी लीन करो या उतना कैश डिपॉजिट करके रखो, तो 25% का सिक्योरिटी वो मांगेगी। तो डिफरेंशियल अमाउंट का एक बॉन्ड आपको एग्जीक्यूट करना पड़ेगा और सिक्योरिटी 25% की देनी पड़ेगी। नेक्स्ट पॉइंट, हाँ, जो भी आपने यहाँ पे फाइनल असेसमेंट किया, अब देखो प्रोविजनल असेसमेंट हुआ, अब उसको फाइनल भी करना पड़ेगा, तो प्रॉपर ऑफिसर जिसने प्रोविजनल असेसमेंट का ऑर्डर दिया वो छह महीने में फाइनल करेगा। अगर छह महीने में नहीं हो पा रहा है, क्योंकि उसमें हमने ईयर एंड डिस्काउंट दे के रखा हुआ है, छह महीने में नहीं हो पा रहा है, तो extension joint commissioner, additional commissioner further six month. कभी कभी प्राइस एस्केलेशन क्लॉज में ऐसा होता है, अगर प्राइस एस्केलेशन क्लॉज है पूरे साल भर का है, ओके, पूरे सा, साल भर का है, तो वो सिचुएशन में प्रोविजनल असेसमेंट नहीं हो पाता है तो एक्सटेंशन में मिलता है ज्वाइंट कमिश्नर, एडिशनल कमिश्नर या extension by commissioner four years. Yes बेटा, ये अप टू 25% है, मतलब 10% भी हो सकता है, 20% भी हो सकता है, मैक्सिमम 25%। ठीक है, अब फाइनल असेसमेंट में दो बातें हो सकती है। फाइनल असेस टैक्स लिख देना, एफएटी मतलब फाइनल असेस टैक्स, या ओके, और पीएटी मतलब प्रोविजनल असेस टैक्स। आपका फाइनल असेस टैक्स जो है वो ज्यादा आ गया as compare to provisional assess tax, तो डिफरेंशियल टैक्स पे करना पड़ेगा विथ इंटरेस्ट। इंटरेस्ट तो लगेगा और ये 18% पर एनम से लगेगा, 18% पर एनम से डे बेसिस पे कैलकुलेशन होगा। और इंटरेस्ट कब से लगेगा ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। इंटरेस्ट कब से लगेगा ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। From the first day after due date, DD मतलब लिख दो, due date of payment of tax till the date of actual payment. आपकी ड्यू डेट, आपकी रिटर्न की डेट, तो आपकी जो भी ड्यू डेट होगी नॉर्मल स्कीम में, क्यूआरएमपी स्कीम में पेमेंट की, ओके, तो generally due date normal scheme में जो रिटर्न की डेट होती है और क्यूआरएमपी स्कीम में twenty five, twenty fifth day होती है। तो जो भी आपकी ड्यू डेट होगी पेमेंट की <clears throat> उसके नेक्स्ट डे से इंटरेस्ट चालू होगा, और वो जो इंटरेस्ट, ध्यान सुनना, उसके नेक्स्ट डे से इंटरेस्ट चालू होगा till the date of payment of such differential amount, okay, आपको उसका इंटरेस्ट देना पड़ेगा और ये इंटरेस्ट डिफरेंशियल टैक्स पे देना पड़ेगा। अगर आपका फाइनल असेस टैक्स ये कम है प्रोविजनल असेस से, तो आपको रिफंड मिलेगा, पर refund subject to doctrine of unjust enrichment. ये रिफंड चैप्टर आपने तो पढ़ी होगी क्योंकि अब तो आप REVISION कर रहे हो। Doctrine of unjust enrichment refund chapter में कवर करूंगा। यानी अगर आपने ये बर्डन पास ऑन कर दिया होगा तो फिर रिफंड आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि आप अनजस्टली एनरिच हो जाओगे। रिफंड आप जिसको पास ऑन किया उसको मिलेगा, और जिसको पास ऑन किया है वो ट्रेसेबल नहीं है तो कंज्यूमर वेलफेयर फंड में ट्रांसफर होगा। अगर आपको रिफंड मिलता है तो उस पर इंटरेस्ट भी दिया जाएगा और इंटरेस्ट सिक्स परसेंट पर एनम से दिया जाएगा। यानी गवर्नमेंट हमारे से एटीन लेगी लेकिन खुद सिक्स परसेंट पर एनम से। Period of interest from the first day immediately after expiry of sixty days from the date of receipt of application for refund till the date of refund. समझ लो यार, इंटरेस्ट कब दे रहे हो? जिस दिन आपने रिफंड के लिए अप्लाई किया, जिस दिन आपने पैसा दिया वो नहीं, जब फाइनल असेसमेंट हो जाएगा, फाइनल असेसमेंट के बाद आप रिफंड के लिए अप्लाई करोगे, क्वेश्चन मत पूछना, समझ लो यहां से, समझ लो आपने प्रोविजनल असेसमेंट अप्रैल में किया, उसका जून में फाइनल, 16 जून को फाइनल असेसमेंट हुआ। 16 जून को जब फाइनल असेसमेंट हुआ तो आपका रिफंड निकला। आपने 25 जून को एप्लीकेशन दिया, तो 25 जून से 60 दिन के अंदर, 60 डेज के अंदर रिफंड आ जाता है। रिफंड आ जाता है तो कोई इंटरेस्ट नहीं। लेकिन 25 जून से आपका 60 डेज के अंदर रिफंड नहीं आता है तो आपका इंटरेस्ट जो लगेगा वो 61th डे से, यानी जून से 60 डेज ले लो और आगे जो 61th डे रहेगा वहां से till the date of refund आपको इंटरेस्ट मिलेगा। ये पॉइंट समझा गया आपको? ये पॉइंट समझा गया आपको? डन। उसके बाद में रिलीज ऑफ सिक्योरिटी, अगर आप डिफरेंशियल पेमेंट कर देते हो तो आपने जो भी अप टू 25% सिक्योरिटी दी वो रिलीज कर दी जाएगी। तो पॉइंट समझ लो प्रोविजनल असेसमेंट के, ठीक है। तो पॉइंट समझ लो, प्रोविजनल असेसमेंट दो ही केस में हो सकता है, वैल्यू और अप्लीकेबल रेट में क्लियर नहीं है, अनेबल टू डिटरमाइन, आपको रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी, ऑफिसर 90 डेज में एक्सेप्ट करेगा, रिजेक्ट करेगा, आपको बॉन्ड देना पड़ेगा और श्योरिटी अप टू 25% देनी पड़ेगी। फाइनल असेसमेंट 6 मंथ में फाइनल होगा, एक्सटेंशन 6 और कमिश्नर फर्दर फोर इयर्स तक वो एक्सटेंशन दे सकता है, 6 प्लस 6 और अप टू 4 इयर्स तक एक्सटेंशन दे सकता है। ओके, उसके बाद में टैक्स ज़्यादा होगा तो पे करना पड़ेगा विथ इंटरेस्ट, और फ्रॉम द फर्स्ट डे जो मंथ में प्रोविजनल असेसमेंट किया था, अगर आपने प्रोविजनल असेसमेंट अप्रैल में किया होगा तो अप्रैल की जो ड्यू डेट ऑफ पेमेंट है, अगर हम समझ के चले 20 तारीख, तो 21 तारीख से इंटरेस्ट चालू हो जाएगा till the date of payment. और रिफंड होगा तो रिफंड भी मिलेगा with interest 6% per annum. और आपको इंटरेस्ट जिस दिन आप अप्लाई करोगे वहां से 60 डेज में के बाद आपका इंटरेस्ट चालू होगा, ठीक है। ये तो ही आपका सेल्फ असेसमेंट और प्रोविजनल असेसमेंट। अब आगे हम बात करेंगे स्क्रूटिनी ऑफ द रिटर्न। ध्यान से देखिएगा, स्क्रूटिनी ऑफ द रिटर्न. आपने रिटर्न फाइल कर दिया, सेल्फ असेसमेंट किया होगा या प्रोविजनल असेसमेंट किया होगा, और आप हम रजिस्टर्ड पर्सन में ही हैं और आपने रिटर्न फाइल कर दिया है। अब स्क्रूटिनी चालू होगी सेक्शन 61 में। Proper officer shall verify the correctness of return with respect to available information. ख्याल रहे, मैं दो वर्ड पे आपका ध्यान लाना चाहूंगा। वो ये जो स्क्रूटिनी करेगा वो आपके प्रीमाइसेस में आके नहीं करेगा, सेक्शन 61 में आपके रिटर्न पे ही करेगा। प्रीमाइसेस में आना मतलब इंस्पेक्शन, सर्च और सीजर हो जाता है। तो ये आपने जो रिटर्न दी है उसका स्कोप आपके रिटर्न के ऊपर ही रहेगा, वो दूसरे सवाल नहीं पूछेगा। जो रिटर्न दिया है वो सही है कि नहीं है वो स्क्रूटिनी करेगा with respect to available information. मतलब क्या? मतलब वो कोई नई इंफॉर्मेशन ढूंढ के नहीं लाएगा, जो जो आपने इंफॉर्मेशन दी उसी इंफॉर्मेशन के बेस पे स्क्रूटिनी करेगा। मतलब क्या? मतलब ये आपने जीएसटीआर वन में इंफॉर्मेशन दी, ई वे बिल में इंफॉर्मेशन दी, ई इनवॉइस में इंफॉर्मेशन दी, तो जो जो भी आपने इंफॉर्मेशन उसको दी होगी पोर्टल पे, उससे वो क्रॉस वेरीफाई करेगा आपका return. GSTR two A, two B, IFF, invoice furnishing facility, तो उसके बेस पर ही वो क्रॉस वेरीफाई करेगा। इसलिए अभी जो डिपार्टमेंट में स्क्रूटिनी हो रही है, ओके, तो आप एक बात ध्यान रखना, आप उसको जो ऑफिसर को कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन नहीं, कहीं ढूंढ के लाया वो नहीं। अगर तू 61 में स्क्रूटिनी कर रहा है तो मैंने दी गई जो अलग अलग पैरामीटर पे इंफॉर्मेशन है, ई वे बिल में, जीएसटीआर वन में, आईएफएफ में, उसके बेस पे स्क्रूटिनी कर, फालतू दूसरा दूसरा नहीं, क्योंकि ये अवेलेबल इंफॉर्मेशन मेन वर्ड है। जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल करवा के दी उसके बेस पे स्क्रूटिनी होगी, कोई नई इंफॉर्मेशन ढूंढ के नहीं लाई जाएगी। दूसरा, इट डिस्क्रिपेंसी इज फाउंड, अगर तुमने ही इंफॉर्मेशन जो दी है जीएसटीआर वन या फिर ई वे बिल में या फिर यहाँ पे ई इनवॉइस में या आईएफएफ में, उसमें डिस्क्रिपेंसीज आ रही है, आती है ऐसा, मेरा जीएसटीआर वन अलग, थ्री बी अलग, डिस्क्रिपेंसीज आ रही है, तो proper proper officer shall issue notice and person shall give a necessary explanation within thirty days of service of notice. वो आपके अगेंस्ट में नोटिस इशू करेगा और आपको तीस दिन के अंदर उसके ऊपर रिप्लाई देना पड़ेगा। ना अब तीन बातें हो सकती है। एक, आपने सेटिस्फैक्ट्री एक्सप्लेनेशन दिया तीस दिन के अंदर। दूसरा, आपने डिस्क्रिपेंसीज एक्सेप्ट कर ली कि हाँ सर ये गलती हुई है, डिस्क्रिपेंसीज हुई है। तीसरा, आपने डिस्क्रिपेंसीज एक्सेप्ट नहीं की। आपने पहला सेटिस्फैक्ट्री एक्सप्लेनेशन दे दिया कि सर ये डिस्क्रिपेंसीज नहीं है, ये ऐसा ऐसा हुआ था, इसकी वजह से ये डिफरेंस आ रहा है। ऑफिसर रेडी हो गया, हाँ ठीक है ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, ये यहाँ पे ओके। आपसे पूछा गया, एग्जाम्पल कभी ऐसा हो सकता है कि आपने मोटर व्हीकल खरीदा हो तो उसको आपका जस्ट वेरीफाई करना है कि वो मोटर व्हीकल का क्रेडिट आपने क्यों लिया गया, क्या फर्दर टैक्सेबल सप्लाई के लिए आपका एक्सप्लेनेशन आया कि sir motor vehicle further taxable supply के लिए इसलिए मैंने खरीदा है, वो उसके क्रेडिट लिए, तो चलो ठीक है, डिस्क्रिपेंसीज ओके ओके। कभी कभी एनुअल रिटर्न और आपके मंथली रिटर्न में डिस्क्रिपेंसीज आती है, तो एनुअल रिटर्न और मंथली रिटर्न में डिस्क्रिपेंसीज आ रही है, तो वो भी आप एक्सप्लेन कर रहे हो, वो सेटिस्फाइड है, तो no action by proper officer, inform to register person कि भाई वो एक्शन नहीं लेगा और रजिस्टर पर्सन को कहेगा कि ठीक है, I am your explanation is accepted. दूसरा, सच में डिस्क्रिपेंसीज आ गई आपके जीएसटीआर वन में और थ्री बी में, ओके डिस्क्रिपेंसीज आ गई, तो आपने वो एक्सेप्ट कर ली, हाँ सर गलती हुई है, एक्सेप्ट कर ली, तो आपको टैक्स देना पड़ेगा और आपको यहाँ पे इंटरेस्ट देना पड़ेगा। ये स्पेलिंग को करेक्ट कर लो, इंटरेस्ट कर लो यहाँ पे, टैक्स प्लस इंटरेस्ट, जो भी डिफरेंशियल अमाउंट है उसका इंटरेस्ट आपको देना पड़ेगा। और inform proper officer about payment of such tax, मतलब ऑफिसर नोटिस आपको शो कॉज नोटिस वगैरह नहीं, पहले दे दी थी उसने नोटिस, ओके, तो आप टैक्स पे कर दोगे, उसका इंटरेस्ट पे कर दोगे और ऑफिसर को इन्फॉर्म कर दोगे कि सर ये डिस्क्रिपेंसीज आई, मैंने पे कर दिया, ये उसका चालान, ठीक है। नेक्स्ट, पर आप ऑफिसर ने डिस्क्रिपेंसीज निकाली और आप एक्सेप्ट करने के लिए रेडी नहीं हो, आपने कहा सर ये है ही नहीं डिस्क्रिपेंसीज, ऑफिसर कह रहा है कि नहीं है, वो भी जिद पे अड़ा हुआ है, आप भी जिद पे अड़े हुए हैं और आपने वो करेक्ट नहीं किया, not corrected after acceptance by, okay sorry, either discrepancies आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो और और एक्सेप्ट करने के बाद आप करेक्ट नहीं कर रहे हो, दो सिचुएशन, आप एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे हो या एक्सेप्ट करने के बाद करेक्ट नहीं कर रहे हो, तो अब उसके आगे अब यहां ये केस में ये केस में यहाँ अब आगे की एक्शन क्या होगी, प्रॉपर ऑफिसर में इनिशिएटेड अप्रोप्रिएट एक्शन, मतलब क्या, ऑफिसर हो सकता है कि ऑडिट करवा ले सेक्शन 65 में, या स्पेशल ऑडिट करवा ले 66 में। क्यों? क्योंकि आप भी स्ट्रांगली कह रहे हो कि सर ये डिस्क्रिपेंसीज नहीं है, ऑफिसर को लगता ही है, पर अब इसको कंफर्म कैसे करें, तो वो हो सकता है ऑडिट करवा ले, या 67 में इंस्पेक्शन के लिए आ जाए, सर्च सीजर के लिए आ जाए, ठीक है, वो भी पावर यूज कर सकता है। या फिर ऑफिसर कंफर्म है कि ये डिस्क्रिपेंसीज है, टैक्स कम पे हुआ है, ऑडिट करवाने की भी जरूरत नहीं है, वो कंफर्म है, तो वो 73 74 का भी एक्शन ले सकता है। पांचों एक्शन ओपन है, केस को देख के डिसाइड करेगा कि वो केस को देख के डिसाइड करेगा ऑफिसर कि कौन से एक्शन लूं, 65 के ऑडिट की लूं, 66 की स्पेशल ऑडिट की लूं, या मैं जाके इंस्पेक्शन करवाऊं, ओके, या फिर ओके, या डायरेक्ट मैं रिकवरी का नोटिस भेज दूं, डिमांड और रिकवरी का नोटिस भेज दूं 73 74 में। यहां तक के डिस्कशन में कोई प्रॉब्लम? ओके, मैं यहां तक के ये डिस्कशन के क्वेश्चन, क्वेश्चंस एंटरटेन करूंगा, कोई प्रॉब्लम? ठीक है। नेक्स्ट एक सेक्शन, ये तो हुआ 61 यहाँ पे, तो सेक्शन भी लर्न करना है आपको, लर्न हो जाएगी अगर आप प्रॉपर वे से चार्ट पढ़ोगे। सेल्फ असेसमेंट 59, 60 प्रोविजनल असेसमेंट और 61 स्क्रूटिनी असेसमेंट। ख्याल रहे, स्क्रूटिनी असेसमेंट तभी स्टार्ट हो सकता है, ध्यान सुनिएगा, स्क्रूटिनी असेसमेंट तभी स्टार्ट हो सकता है जब आपने रिटर्न दिए हो। अगर रिटर्न ही नहीं दिए हो तो स्क्रूटिनी असेसमेंट नहीं होगा। यानी 61 का एग्जिस्टेंस ही तब है जब आपने रिटर्न दिए हो। डन। नेक्स्ट, अब ऊपर के पार्ट पे आता हूं, यहाँ पे नहीं सॉरी ये वाले पार्ट पे आता हूं। आप रजिस्टर्ड हो, आप रजिस्टर्ड हो और आप रिटर्न नहीं दे रहे हो, यानी 62 वाले पार्ट पे आता हूं, रिटर्न नहीं दे रहे हो, तो यहां ऑफिसर जो है नॉन फिलर ऑफ रिटर्न्स का बेस जजमेंट करेगा। हाँ, दो बेस जजमेंट है, एक सेक्शन 62 में है और एक सेक्शन 63 में है। तो यहां 62 का बेस जजमेंट असेसमेंट होगा। ओके, तो इसका एक एक पॉइंट यहां पे हम पढ़ते हैं। 62 का base judgement assessment, where registered person, आप रजिस्टर्ड हो, fails to furnish return under section 39 या final return under section 45, even after service of notice under section 46, taxable person fails to file return within 15 days. अब थोड़ा पॉइंट को समझ लो। आपने ड्यू डेट को रिटर्न नहीं दिया या आपने फाइनल रिटर्न नहीं दिया जो कैंसलेशन के केस में देना पड़ता है, तो आपको ऑटो जनरेटेड नोटिस आती है सेक्शन 46 की, कॉमन पोर्टल से। नोटिस आने के 15 दिन बाद भी रिटर्न नहीं दिया, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, नोटिस आने के 15 दिन बाद भी आपने रिटर्न नहीं दिया तो फिर ये एक्शन होगी बेस जजमेंट की। तो Time limit of order, proper officer shall issue an order of base judgment within 5 years from the due date of annual return for the financial year to which tax not paid or relates. तो ये जो बेस जजमेंट करने का उसके पास पावर है, तो जो फिनेंशियल ईयर में आपने रिटर्न नहीं दिए, फाइल नहीं किए, उसके जो एनुअल रिटर्न की ड्यू डेट है, जैसा फाइनेंशियल ईयर 2021 लो जिसमें आपने रिटर्न नहीं दिए, तो 2021 का एनुअल रिटर्न की डेट है 31 दिसंबर 21। वहां से आगे 5 साल में आपकी केस कभी भी वो ओपन कर सकते हैं, वहां के आगे के 5 साल में आपकी केस वो कभी भी ओपन कर सकते हैं। Is it clear, yes और नो? ठीक है, तो 5 साल का टाइम उनके पास कभी भी है। Withdrawal of base judgment assessment order. अब देखो यहां पे जो ऑर्डर है सीधा सीधा डायरेक्ट ऑर्डर है, नोटिस भी नहीं है। नोटिस आपको सेक्शन 46 में ऑटो जनरेटेड आ गया था। अब ऑफिसर बेस जजमेंट जो करेगा वो क्या करेगा, ऑफिसर यहां पे आपने जो पुराने रिकॉर्ड्स दिए हैं या ऑफिसर जो है रिलेवेंट इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर लेगा। ओके, जो पुराने रिकॉर्ड के बेस पे, एक जैसा मेरा केस है यहाँ पे बेस जजमेंट के लिए वो अलग अलग फैक्टर यूज कर सकता है। ओके, तो वो आपके कस्टमर के बेस पे डेटा कलेक्ट कर लेगा। अभी तक वो इंस्पेक्शन के लिए नहीं आ रहा है, वो खुद ही बेस जजमेंट कर रहा है। ओके, बेस जजमेंट कर रहा है। या फिर आपने पुराने कोई रिटर्न्स दिए होंगे तो वो मंथली टर्न ओवर निकाल लेगा और मंथली टर्न ओवर के हिसाब से उसमें कुछ इंक्रीमेंट ऐड करके वो बेस जजमेंट करेगा। यानी वो अब फ्री है कि वो कैसे भी एस्टिमेट कर सकता है और वो एस्टिमेट के बेसिस पे बेस जजमेंट कर देगा। ले बेटा, ओके, ये रहा बेस जजमेंट असेसमेंट, कर अब तेरे को क्या करना है, क्योंकि ये तो ज्यादा ही अमाउंट पे एस्टिमेशन करेगा और दे देगा तुम्हारे हाथ में सीधा सीधा ऑर्डर टिका के दे देगा। ओके, कोई show cause, why not to do base judgment, no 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 no. 46 की नोटिस आपको ऑलरेडी आ गई थी, तो 46 की नोटिस ऑलरेडी आ गई थी, तो बस सीधा बेस जजमेंट असेसमेंट ऑर्डर, बात को खत्म। अब हुआ यूं हुआ, अब बेस जजमेंट अगर मैं एग्जांपल लूं, ऐसा नहीं वी स्मार्ट का है, वी स्मार्ट प्रॉपरली सब चीजें यहाँ पे सबमिट करता हूँ, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ। यहाँ पे वी स्मार्ट ने रिटर्न नहीं दिया, नोटिस आया उसके बाद भी नहीं दिया, तो अभी क्या करेंगे, वी स्मार्ट की वेबसाइट पे जाएंगे और मैं ऐड कर रहा हूँ कि मैंने पिछले ओके हमने लास्ट ईयर में 20,000 स्टूडेंट पढ़ा है, बस वहां से इंफॉर्मेशन ली, 20,000 into okay 17,000 fees multiply by कर दिया बेस जजमेंट। ओ तेरी, अब या तो इन्होंने 20,000 मेरे रेगुलर में थे, सुपर 35 में थे, बूस्टर में थे, मैराथन में थे, एग्जाम्पल लो, पर इन्होंने तो पूरा ही कर दिया, पूरा ही रेगुलर क्लास की फीस लगा दी। हाँ भाई, भाई बेस जजमेंट में उनके पास ये पावर है। अब मेरी बात समझ रहे हो ना, अब मेरी बात समझ रहे हो ना, यस और नो? और बेटा जितने भी स्टूडेंट कनेक्टेड है मुझे आंसर सबसे चाहिए। ओके, तो बेस जजमेंट में कर दिया उन्होंने, उनके पास पावर है, तो ऐसे सिचुएशन में बेस जजमेंट असेसमेंट ऑर्डर दिया। पर गवर्नमेंट ने रजिस्टर्ड पर्सन वालों को, मेरा ये स्टेटमेंट सुनना, जो रजिस्टर्ड पर्सन है और जिन्होंने रिटर्न नहीं दिए उनका बेस्ट जजमेंट असेसमेंट हो गया, इनको एक बेनिफिट ये दिया है, withdrawal of BJA order when assessee furnish valid return within 30 days of service of best judgment. जैसे ही बेस्ट जजमेंट आ गया, मैंने देखा कि भाई ये साल में 20,000 स्टूडेंट इंटू 17,000, अरे यार इन्होंने तो असेसमेंट सीधा सीधा, मैं अगर कैलकुलेटर लूँ इंटू 17,000, ओ यानी यहाँ तो 34 करोड़ का, 34 करोड़ आ रहे ना, हाँ ओके जो भी होगा, तो इतना बेस्ट जजमेंट करके जीएसटी लगा दिया यार, ये तो मारे गए। मैंने कहा नहीं नहीं नहीं, नहीं रुको, 30 दिन के अंदर मैं रिटर्न देता हूँ भाई, मैं रिटर्न देता हूँ ना। जिस दिन बेस्ट जजमेंट आया मैं तो डर गया, मैं रिटर्न देता हूँ, मैं सब बताऊंगा आपको कितना यहाँ पे बूस्टर का एडमिशन है, कितना सुपर 35 का है, कितना रेगुलर का है, ओके कितना मैराथन का है, कितना फ्री लेक्चर्स है। <laughs> तो यहाँ मैं सब आपको दूंगा। तो गवर्नमेंट ने अपॉर्चुनिटी, अब आया ना बेटा लाइन पे, आजा आजा, अब आया लाइन पे, आजा बेटा। तो अब ऐसे केस में अगर मैं 30 दिन के अंदर जो जो पीरियड के रिटर्न नहीं दिए वो मैं दे देता हूँ, तो सेक्शन खुद ही कहता है ऑफिस वो ऑर्डर विड्रॉ हो जाएगी। ऑफिसर के हाथ में पावर नहीं है, यानी आपको नहीं आया सर विड्रॉ करो ना ऑर्डर, सर प्लीज सर मैं दिन, वो ऑटोमेटिक विड्रॉ हो जाएगी ऑर्डर अगर आप वैलिड रिटर्न फाइल कर देते हो 30 दिन के अंदर। It shall be deemed to have been withdrawn, ये वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है, यानी ऑफिसर के पास जाने की जरूरत नहीं है, नहीं तो करप्शन बढ़ जाएगा, वो आपको पैसा लेगा ऑर्डर विड्रॉ करने का। Okay, deemed to have been return, corruption कम हो जाएगा, बट लायबिलिटी इंटरेस्ट ओके और लेट फी जो भी होगी वो आपको आएगी, क्योंकि आपने ड्यू डेट में रिटर्न नहीं दिया, पेमेंट नहीं किया, तो इंटरेस्ट तो लगना ही है, और जो भी लेट फी होगी वो लायबिलिटी आपके अगेंस्ट में आएगी। बोलो ये सेक्शन समझा कि नहीं समझा? अच्छा मुझे आपसे पूछना है, कितने स्टूडेंट है जिन्होंने ये थ्योरी पढ़ी थी और इतना क्लियर नहीं था, लेकिन अब चार्ट में उनको एक एक चीज क्लियर हो रही है, कितने ऐसे स्टूडेंट हैं? आंसर दीजिए। ओके लिख, ऐसा करो, मैं, मैं सर कि थ्योरी में बिल्कुल नहीं समझा था लेकिन अब समझ में आ रहा है। अरे वाह, सभी है, पढ़े तो सब लेकिन क्लियर हुआ अब। <laughs> एक सर मैंने कुछ भी नहीं पढ़ा पर अभी समझ में आ गया। <laughs> चलो बढ़िया। तो बेटा ये तो फिर एक बार साथ साथ जब आपने पहले कुछ भी नहीं पढ़ा होगा तो साथ साथ में बुक तो भी पढ़ लेना, ठीक है। चलिए डन। ये था सेक्शन 62। चार्ट शानदार है, शानदार भी है, जोरदार भी है, बस अब आपका रिजल्ट शानदार आना चाहिए। मेरी असेट वही है बेटा कि आप अबो 80, अबो 80, मेरी असेट वही है। बोलो करोगे ना? जोर से बोलो। यस, ये हुआ ना कॉन्फिडेंस बॉस।
चलो अब आता हूं मैं सेक्शन 63 में। भाई अभी तक तो हम रजिस्टर्ड पर्सन की बात कर रहे थे, बंदा अनरजिस्टर्ड है, बंदे ऐसा बंदा है कि जिसने थ्रेशोल्ड के ऊपर बिजनेस किया है। अरे भाई 70-80 लाख, 2 करोड़ 3 करोड़ का बिजनेस किया और रजिस्ट्रेशन ही नहीं लिया, अनरजिस्टर्ड है वो। पक, पक, अब अनरजिस्टर्ड है तो उसका तो कोई रिटर्न ही नहीं है। अब देखो अनरजिस्टर्ड है तो no return no scrutiny, direct base judgement करना पड़ेगा। जस्ट मिनट बेटा, हाँ, no return no scrutiny, direct base judgement करना पड़ेगा। तो अब देखो ये जो अनरजिस्टर्ड बंदा है, if assessee fails to obtain registration और रजिस्ट्रेशन इज कैंसल्ड, यानी फिर ये देखो रजिस्ट्रेशन इज कैंसल्ड, ये वर्ड के पीछे बहुत गहराई है। चेहरा क्या देखते हो, दिल में उतर के देखो ना। प्रॉपर ऑफिसर के पास कुछ केसेस में सुमोटो कैंसलेशन का पावर है, मतलब ऑफिसर आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर देगा। हमने देखा था, अगर आपको याद होगा तो उसने सप्लाई किया विदाउट इनवॉइस, इनवॉइस दिए विदाउट सप्लाई, उसके बाद में रिटर्न फाइल नहीं किए। ओके, तो इस बार अमेंडमेंट भी हमने उसमें देखी। ओके, रूल 86, 86A और 86B का कॉन्ट्रवेंशन किया, बैंक इंफॉर्मेशन नहीं दी, ऑफिसर ने कैंसिल कर दिया। अब कैंसिल करने के बाद वो डर नहीं रहा है, वो इवन सप्लाई कर रहा है, जाने तो कैंसिल हुआ तो मैं तो सप्लाई करूंगा, मैं तो बिजनेस करूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। अच्छा, तो वो आप 63 का एक्शन देखो, proper officer assess the tax liability by base, okay, tax liability by base judgement assessment. Okay, यहां वो नोटिस देगा। ओके, या मैं डिफरेंस बताऊंगा दोनों बेस जजमेंट में क्या है। यहां वो proper officer issue a notice and give 15 days time to reply and then issue the order and summary thereof shall be uploaded electronically. 15 दिन का टाइम देगा, नोटिस देगा कि देख हम ऐसा बेस जजमेंट कर रहे हैं, ठीक है। अब बेस जजमेंट में उन्होंने जो भी फैक्टर बाहर से कलेक्ट किए होंगे उसके बेस पे। अब देखो जब भी बेस जजमेंट होगा तो ये नहीं कहा है अवेलेबल इंफॉर्मेशन, ये खुद बाहर जाके इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं और उसके बेस पे बेस जजमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो वो बेस जजमेंट करेंगे, 15 दिन की नोटिस दी जाएगी और उसके बाद में ऑर्डर फाइनल हो जाएगी और वो ऑर्डर अपलोड कर दिया जाएगा, उसकी समरी जो है जीएसटीएन पोर्टल पे अपलोड कर दी जाएगी। No assessment order pass without giving opportunity of being heard. और टाइम लिमिट, आपका बेस जजमेंट 5 साल में एनुअल रिटर्न की ड्यू डेट से 5 साल में कभी भी हो सकता है, इसलिए ख्याल रहे। अभी मैं आपको बताता हूँ, 2017-18 की एनुअल रिटर्न की ड्यू डेट एक्सटेंड होते होते दो तीन दो साल एक्सटेंड हो गई। गवर्नमेंट इसमें फायदे में फायदे में है। ओके, सबको तो लगा अरे एक्सटेंड होगी एनुअल रिटर्न, एक्सटेंड हो गया एनुअल रिटर्न, क्या फायदा है, ओके मजा आ रहा है, इंडस्ट्री खुश थी, बिजनेसमैन खुश थे, लेकिन गवर्नमेंट भी खुश थी क्योंकि एनुअल रिटर्न की डेट जितनी लेट होगी वहां से आगे के 5 साल गवर्नमेंट को उतना ही टाइम मिलेगा, ओके उतना ही टाइम मिलेगा आपकी फाइल ओपन करने को। तो जो एनुअल रिटर्न का ड्यू डेट है वहां से 5 इयर्स में कभी भी वो आपका बेस जजमेंट कर सकते हैं।
ठीक है, अब दोनों बेस जजमेंट में फर्क क्या है, सेक्शन 62 और सेक्शन 63। सेक्शन 62 में पहला अगर आपको देखना है तो पहला रजिस्टर्ड है पर रिटर्न नहीं दे रहा है, 63 में वो अनरजिस्टर्ड है तो रिटर्न का सवाल ही नहीं आता है। दूसरा ओके, यानी वो रजिस्ट्रेशन नहीं लिया या कैंसिल हो गया, उसका असेसमेंट हुआ। नेक्स्ट यहाँ पे ऑटो जनरेटेड नोटिस सेक्शन 46 की जाती है, बाद में बेस जजमेंट होता है। ओके, पहले नोटिस जाएगी और 15 दिन का टाइम दिया जाएगा ओके आपको रिटर्न फाइल करने के लिए, और आपने नहीं दिया तो फिर बेस जजमेंट होगा। यहाँ कोई ऑटो जनरेटेड नोटिस नहीं है यहाँ, क्योंकि आप रजिस्टर्ड ही नहीं हो तो कहाँ से ऑटो जनरेटेड नोटिस जाएगी। यहाँ सीधा सीधा 15 दिन का आपको जब भी बेस जजमेंट असेसमेंट होगा उसके पहले अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड एक नोटिस देके आपको यहाँ पे 15 दिन का टाइम दिया जाएगा। और next which is very very important, आपको लिखना है तो लिख लेना, यहाँ बेस जजमेंट असेसमेंट विड्रॉ हो सकता है अगर 30 दिन में रिटर्न दे देते हो। हाँ, 30 दिन में रिटर्न नहीं दे सकते हो, देते हो तो फिर बेस जजमेंट असेसमेंट फाइनल है, जिसमें पेनल्टी भी लग सकती है जो भी है, पर यहाँ विड्रॉ हो जाएगा और वो ऑटो विड्रॉ हो जाएगा। यहाँ पे बेस जजमेंट असेसमेंट विड्रॉ नहीं होगा। लिखना है तो बड़े बड़े वर्ड में लिख देना यहाँ पे कि यहाँ बेस जजमेंट असेसमेंट विड्रॉ नहीं होगा, एक बार जो दे दिया सो दे दिया। इसलिए मैं आपको यह कहूंगा कि भाई अगर आपको कुछ नहीं करना है तो रजिस्टर्ड होके, रजिस्टर्ड होके मत करो कुछ, क्योंकि रजिस्टर्ड अगर होके नहीं किया तो एटलीस्ट आपको 30 दिन का ये वाला तो ऑप्शन है बाद में रिटर्न देने का, लेकिन आपने अनरजिस्टर्ड रह गए और आपने फ्रॉड किया या आपने टैक्स नहीं दिया तो बेटा एक बार उसने बेस जजमेंट कर लिया तो फिर तो बेटा तू तो गियो। और ये दोनों provision notwithstanding to section 73 74 है। सर इसका इंपॉर्टेंस क्या है? इसका इंपॉर्टेंस ये है कि मतलब जब भी दोनों बेस जजमेंट करना है 62 और 63 का, तो जरूरी नहीं कि 73 की शो कॉज नोटिस जानी चाहिए, वो 73 की नोटिस नहीं जाएगी, यहीं की यही डिसीजन लिया जाएगा। चलो फटाक से नोटिस दे, 15 दिन में खत्म कर, auto generated notice base judgement कर, वो show cause notice and opportunity of being heard and फिर डिमांड ऑर्डर, नहीं नहीं, डायरेक्ट यहाँ कोई तारीख पे तारीख नहीं, यही नोटिस यही ऑर्डर, बात को खत्म कर। बेस जजमेंट असेसमेंट 62 63 में यहाँ पे यहाँ हमने देखा। Is it clear? Voice problem सबको आ रही है क्या? हाँ, नोटिस फिजिकली आएगा बेटा, ये केस में तो रजिस्ट्रेशन ही नहीं है तो नोटिस तो फिजिकली आना है। चलिए, तो ये हमने देखा असेसमेंट में। नेक्स्ट अगर आप नीचे आओगे तो समरी असेसमेंट सेक्शन 64 में लिया है समरी असेसमेंट। देखो एक बार section, section 59 self assessment, section 60 provisional assessment, 61 scrutiny assessment return के ऊपर होगा, 62 बेस जजमेंट असेसमेंट अगर आप रिटर्न नहीं दे रहे हो, और 63 जो है हमने जो देखा वो अनरजिस्टर्ड पर्सन का बेस जजमेंट असेसमेंट।
63 में नोटिस इसी सेक्शन में जाएगी, 63 में नोटिस इसी सेक्शन में जाएगी, वो दूसरे कोई सेक्शन में नहीं जाएगी, इसी सेक्शन में नोटिस जाएगी 63 की। चलिए अब नीचे आ जाओ, समरी असेसमेंट। समरी असेसमेंट बहुत सी बार कब होता है देखो, where proper officer has evidence showing tax liability of a person and delay adversely affect the revenue, he shall pass a summary assessment order. Okay, offer officer के पास एविडेंस है कि भाई पर्सन की टैक्स लायबिलिटी आ रही है और अगर वो एक्शन लेने में डिले कर देगा तो इट अफेक्ट्स द रेवेन्यू, तो वो केस में समरी असेसमेंट ऑर्डर जाएगी, जिसके लिए proper prior approval additional commissioner, यहाँ एसी का मतलब लिख दो एडिशनल कमिश्नर या ज्वाइंट कमिश्नर। एक सिंपल एग्जांपल लेना चाहूंगा। ओके, एक ये पुणे में यहाँ वड़ा पाव वाला था, वो वड़ा पाव वाले के पास चौक पे था, उसके पास एक जीएसटी ऑफिसर गया, एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ये रियल केस पुरानी थी वैट की, पर मैं जीएसटी में ले रहा हूँ। उसकी जीएसटी बस ऐसे ही चलते फिरते उसने देखा कि वड़ा पाव चलो खा लेते हैं। जब उसने वहाँ बहुत ज़्यादा क्राउड देखा वड़ा पाव का, ओके वड़ा पाव का बहुत ज़्यादा इतना सारा क्राउड, तो वो ऑफिसर के दिमाग में एकदम बिल्कुल दिमाग की बत्तियां जल गई। ओके, उसने और देखा कि भाई वो वड़ा पाव करके जो वो एक पेज पे वड़ा पाव देते थे कागज पे, और वो कागज यहाँ पे खाने के बाद वो एक वहाँ फेंक दिया करते थे, जो भी खा रहा है वो वहाँ उसके डस्टबिन में फेंक रहा है। तो ये बंदे ने देखा यार इसका, उसने देखा कि इतने सारे वो फेंके हुए कागज है खाने के बाद, इसका दिन का बिजनेस कितना होता होगा, इसके पास ये एविडेंस आ गए कि यार इसका, उसने फटाफट फोटोग्राफ्स ले लिए। ओके, फोटोग्राफ्स ले लिए। फिर यहाँ पे टीम आई, उसने वो पेजेस काउंट किए, वो जो फेंके हुए कागज है वो काउंट किए, और देखा उसके पर से लायबिलिटी एक समरी बनाई कि यार ये दिन का कितना बिजनेस करता होगा, पूरे साल का कितना बिजनेस करता होगा। तो उनके पास ऐसे एविडेंस आए कि जिसके वजह से अगर यहाँ पे एक्शन लेने में, क्योंकि वड़ा पाव है, ठेला वाला है, आज अगर उसको पता चल जाए कि भाई मेरे अगेंस्ट में ऐसा कुछ हुआ है तो वो तो ठेला लेके गायब हो जाएगा। यानी अगर इसके अगेंस्ट में एक्शन लेने में लेट हो गया तो बहुत बड़ा रेवेन्यू का नुकसान हो सकता है। सेम ओके, कुछ ट्रक पकड़े गए और ट्रक पकड़े गए, पता चला कि ये इसमें फ्रॉड हो रहा है, बिना इनवॉइस के गुड्स जा रहे हैं या डमी इनवॉइस पे गुड्स जा रहे हैं, और इसके अगेंस्ट में एक्शन हमने अभी इमीडिएट नहीं ली, अगर इसके अगेंस्ट में एक्शन इमीडिएट नहीं ली तो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो वो केस में वो फटाफट समरी बनाएंगे, दिन के इतने फेंके हुए कागज मिले, उसके बेस पे इतना आपका बिजनेस हुआ, पूरे साल भर का इतना, पिछले तीन साल चार साल से आप बिजनेस कर रहे हो, दे दिया, टिका दिया उसके अगेंस्ट में समरी। तो यहाँ पे समरी असेसमेंट ऑर्डर जा सकती है अगर उनको एविडेंस मिल सकते हैं। विड्रॉल ऑफ ऑर्डर, अब ये समरी है, ओके समरी है, पर ये विड्रॉ हो जाएगी। If assessment order is erroneous then on application of taxable person within 30 days of such order or on his own motion by additional commissioner or joint commissioner may withdraw such order and may instead follow the provision of section 73 74. फिर वो वड़ा पाव वाला गया या जिसके ट्रक रोके गए या जिसका भी अगेंस्ट में ये समरी असेसमेंट ऑर्डर आ गया, तो वो कमिश्नर के पास जाएगा, सर सर ये क्या है? अब आप, उसने जो ये कागज के टुकड़े जो फेंके हुए हैं, कागज के ये कभी कभी हम दो पेज पे देते हैं सर, एक ही वड़ा पाव होता है, ऐसे कैसे कैलकुलेशन किया, जो भी एक्सप्लेनेशन दिए गए। और बाद में एडिशनल कमिश्नर और ज्वाइंट कमिश्नर को ऐसा लगा कि नहीं नहीं नहीं, ये इरोनियस दिया गया, गलत दिया गया ऑर्डर, इतना समरी बना के गलत ऑर्डर दे दिया गया। या फिर ओके यहाँ पे असेसी ने एक्सप्लेन किया, प्रूव कर दिया कि सर ये गलत ऑर्डर है। On application of taxable person within 30 days of such order, ये ऑर्डर विड्रॉ कर दिया जाएगा। और फिर ऑफिसर जो एडिशनल कमिश्नर ज्वाइंट कमिश्नर बोलेगा कि ठीक है ये समरी विड्रॉ करो और 73 74 में अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दो, क्योंकि हमने डायरेक्ट ऑर्डर दे दिया था, अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दो और 73 74 का प्रॉपर प्रोसीडिंग करके, लगता है तुमको कि यहाँ पे इसने कुछ फ्रॉड किया तो 73 74 का प्रोसीडिंग करके एक्शन लो। Next, deem taxable person. If taxable person, okay देखो, if taxable person is not ascertainable and such liability pertain to supply of goods, person in charge shall be liable to uh, assess. मतलब क्या, अगर कोई ट्रक रोका गया बेटा, और ट्रक रोका गया और वो ड्राइवर ओनर का नाम बताने के लिए रेडी नहीं, दो दिया खींच के, बताओ ओनर का नाम, नहीं बताया उसने ओनर का नाम, तो अब यहां पे जिसके पोजीशन में गुड्स होगा, जो person person in charge shall be liable to be assess, यानी जिसके पोजीशन में गुड्स होगा उसे टैक्सेबल पर्सन मान लिया जाएगा और उसके अगेंस्ट में ही एक्शन लिया जाएगा। तो ये था बेटा समरी असेसमेंट। यहाँ हमने असेसमेंट कंप्लीट किया, यहाँ हमने असेसमेंट कंप्लीट किया, ठीक है। इसके ऊपर कोई डाउट हो तो मैं लेता हूँ। सर फाइनेंशियल 1920 में हमने बिजनेस किया 80 लैक्स का और रजिस्ट्रेशन नहीं लिया, registration taken now, will case of 80 lakhs be assess under section 62 और 63? पर रजिस्ट्रेशन अभी लिया तो आपने पुराना टैक्स तो नहीं दिया होगा, तो 60 अब आप आ, नहीं, पास पीरियड के लिए फाइनेंशियल ईयर 1920 के लिए तो आप 63 में ही जाओगे, क्योंकि वो पीरियड में उस पीरियड का रजिस्ट्रेशन देखा जाता है, आज का नहीं, उस पीरियड का रजिस्ट्रेशन देखा जाता है। Summary assessment to register person और अनरजिस्टर्ड पर्सन सबका हो सकता है, बट विड्रॉल फैसिलिटी तो रजिस्टर्ड पर्सन ओनली। यस सही है आपका समरी असेस, पर जनरली समरी असेसमेंट जो है, मैं आपको हो गया ये रजिस्टर्ड पर्सन का ही होगा, जनरली रजिस्टर्ड पर्सन का ही होगा, क्योंकि अनरजिस्टर्ड होगा तो वो तो बेस जजमेंट में चले जाएगा, बेस जजमेंट खुद ही एक समरी असेसमेंट है, तो बेस जजमेंट में चले जाएगा। Sir summary assessment and base judgment assessment unregistered person are very similar rights. हाँ सिमिलर राइट्स है, पर बेस जजमेंट असेसमेंट में क्या है यहाँ पे कि यहाँ स्पेसिफिक दो सिचुएशन में दिया है। समरी असेसमेंट उसका भी हो सकता है जो रिटर्न दे रहा है। ये दो बेस जजमेंट असेसमेंट कब होते हैं? ये दो बेस जजमेंट असेसमेंट तब होते हैं जब रिटर्न नहीं दिया गया या फिर आप रजिस्टर्ड नहीं हो। समरी असेसमेंट जो है बेटा, हम्म, जस्ट मिनट, कुछ इंटरनेट नेटवर्क प्रॉब्लम जा रहा है, मेरी आवाज आ रही है आपको? हाँ, तो समरी असेसमेंट जनरली जो रिटर्न वगैरह दे रहे हैं, सब कुछ दे रहे हैं, और उसके बाद भी उनको लग रहा है कि रिटर्न में पूरी इंफॉर्मेशन नहीं आ रही है, तो उनका होता है समरी असेसमेंट, ठीक है। स्पेशली समरी असेसमेंट उनका होता है कि जो रिटर्न विटर्न सब सब दे रहे हैं पर उनका यहाँ पे मुश्किल जा रही है, ठीक है, यानी वो कुछ फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी में इन्वॉल्व है। तो ये था समरी असेसमेंट यहाँ पे, डन। हमने कल फटाफट देख लेते हैं असेसमेंट। असेसमेंट में हमने आ, ये देखा था कि रजिस्टर्ड पर्सन और अनरजिस्टर्ड पर्सन होगा, तो अगर रजिस्टर्ड पर्सन होगा तो दो बातें होगी, रिटर्न देगा, रिटर्न नहीं देगा। अगर वो रिटर्न दे रहा है तो सेल्फ असेसमेंट उसे ही करना पड़ेगा रिटर्न में, और प्रोविजनल असेसमेंट जहां उसे दिक्कत जाती है सेल्फ असेसमेंट में, स्पेशली दो सिचुएशन में, value of supply and rate of tax, तो वो प्रोविजनल असेसमेंट के लिए अप्लाई कर सकता है। फायदा यही है कि लेट फी या पेनल्टी नहीं लगती है, इंटरेस्ट तो लगता है पर लेट फी पेनल्टी नहीं लगती है, क्योंकि आपने ऑफिसर्स को पूछ के यहाँ पे प्रोविजनल असेसमेंट करवाया। उसके बाद में बॉन्ड 25% का होता है और फाइनल असेसमेंट 6 महीना, एक्सटेंशन 6 महीना या कमिश्नर 4 साल तक इसको एक्सटेंशन दे सकता है। डिफरेंशियल टैक्स इधर आपको देना पड़ेगा या रिफंड मिलेगा विथ इंटरेस्ट। इंटरेस्ट की डेट थोड़ा अच्छे से पढ़ के जाना। आ, फिर आपने अगर रिटर्न दियोगे तो फिर ऑफिसर स्क्रूटिनी करेगा, पर इस स्क्रूटिनी में आपने जो अवेलेबल इंफॉर्मेशन करवा के दी G S T R one में, ई वे बिल में, ई इनवॉइस में, या फिर यहाँ पे G S T R two A two B में, या I F F invoice furnishing facility में, आपने जो अवेलेबल इंफॉर्मेशन दिया उसके बेस पर ही आपका रिटर्न जो है स्क्रूटिनाइज किया जाएगा। डिस्क्रिपेंसीज मिली तो आपको 30 दिन में इन्फॉर्म की जाएगी। वो डिस्क्रिपेंसीज आपसे आ, आपने रिप्लाई दिया, ऑफिसर सेटिस्फाइड है तो कोई एक्शन नहीं। अगर आपने एक्सेप्ट कर लिया तो डिफरेंट टैक्स पे कर दो, इंटरेस्ट पे कर दो, और आपने एक्सेप्ट नहीं किया या करेक्ट नहीं किया तो ऑफिसर फिर आगे बढ़ जाएगा। आइदर ऑफिसर ऑडिट करवाएगा क्योंकि वो भी खुद कंफर्म नहीं है। अगर वो खुद कंफर्म है डिस्क्रिपेंसीज से रिलेटेड तो ये आ, वो 73 74 का भी एक्शन लेगा, या फिर वो डिस्क्रिपेंस, वो जो भी डिस्क्रिपेंसीज मिली है उसको और थोड़ा खोदना चाहता है और उसके एविडेंस कलेक्ट करना चाहता है तो वो इंस्पेक्शन भी करवा सकता है। यानी पांच में से कोई भी वो एक्शन यहाँ पे ले सकता है। वेरी गुड। यहाँ पे आ, उसके बाद में हाँ चलिए, तो <clears throat> सम समरी असेसमेंट जनरली समरी देखो जो अनरजिस्टर्ड है, जो यहाँ पे रिटर्न नहीं दे रहे हैं, उनका तो बेस जजमेंट में भी हो जाता है, पर समरी असेसमेंट स्पेशली वो लोग ओके जो रिटर्न भी दे रहे हैं, मतलब कहानी उन्होंने, उन्हें तो कहा कोई भी पर्सन का हो सकता है, ये पावर सबके अगेंस्ट में है, लेकिन जनरली वहाँ होगी जहाँ पे बंदा जो है रिटर्न तो दे रहा है पर उससे ज़्यादा ट्रांजेक्शन्स कर रहा है, सप्लाई कर रहा है, तो वो केस में यहाँ पे summary assessment other other factors पे, जो एक्सटर्नल फैक्टर्स है, एक्सटर्नल फैक्टर्स पे जो इंफॉर्मेशन मिलेगी उसके बेस पे समरी असेसमेंट हो जाएगा। ओके, बाद में वो विड्रॉ भी हो जाएगा, अगर वो इरोनियस पता चला तो ये केस में वो विड्रॉ भी हो जाएगा। जस्ट मिनट बेटा, ठीक है, इरोनियस पता चला तो विड्रॉ भी हो जाएगा। ओके चलिए, और जनरली ये एक्शन तब ली जाती है जब कोई गुड्स पकड़े गए, ओनर का नाम नहीं पता चल रहा है, ड्राइवर अब उसको दो तीन थप्पड़ मारा तभी ओनर का नाम नहीं बता रहा है। ओके, तो वो सिचुएशन में फिर वहीं की वही असेसमेंट कर दी जाती है कि भाई तू ही deem to be taxable person रहेंगे, चल इतना टैक्स दे तो तेरा ट्रक छोड़ते हैं, तेरा माल छोड़ते नहीं तो नहीं छोड़ते, तब ये समरी असेसमेंट की एक्शन यूज की जाती है। और फिर आप रिटर्न, आप रजिस्टर्ड तो हो लेकिन रिटर्न नहीं दे रहे हो, ओके, तो गवर्नमेंट कहती है फिर देख भाई हम बेस जजमेंट असेसमेंट कर लेंगे, पहले तो तुझे रिटर्न नहीं दिया, नोटिस आएगी, ऑटो जनरेटेड नोटिस आएगी और 15 डेज में तुझे रिटर्न देने का पहला अपॉर्चुनिटी मिलेगा, नहीं तो तूने अगर नोटिस आने के बाद रिटर्न नहीं दिए तो अगले पाँच साल में तेरी एनुअल रिटर्न की डेट से या पाँच साल में हम कभी तेरे अगेंस्ट में केस लगा सकते हैं, तेरा बेस जजमेंट असेसमेंट कर सकते हैं। लेकिन जब भी हम बेस जजमेंट असेसमेंट ऑर्डर देंगे, क्योंकि बेस जजमेंट में तो हम कैसा भी कर सकते हैं, तो जब भी हम बेस जजमेंट असेसमेंट ऑर्डर देंगे वहां से तीस दिन के अंदर अगर तू सुधर गया और रिटर्न देता है तो ठीक है, हमारी base judgement assessment order deem to be withdrawn मान ली जाएगी, तुझे इंटरेस्ट और लेट फी देना पड़ेगा। लेकिन बेटा तू लायबल टू रजिस्टर होने के बाद भी अनरजिस्टर्ड रहा या तेरा रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया तो तुझे एक नोटिस दी जाएगी पंद्रह दिन की, अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दिया जाएगा और बेस जजमेंट असेसमेंट फाइनल हो जाएगा। ये ऑर्डर विड्रॉ नहीं होगी, ये जो फाइनल होगी वो होगी। यहाँ तक हमने डिस्कशन किया था। चलो अब नेक्स्ट डिस्कशन पे आते हैं, ऑडिट। ऑडिट का सोर्स कहाँ से है मैं बता देता हूँ। एक तो डायरेक्ट ऑडिट भी हो सकता है, डायरेक्ट यहाँ पे अथॉरिटी दी जा सकती है कि भाई ऑडिट कर लो ये बंदे का, या फिर जो है यहाँ पे यस ऑडिट कर लो, या फिर नेक्स्ट जो मैं आपको बताऊँ तो हम्म, या फिर स्क्रूटिनी हुई है, स्क्रूटिनी में जो इंफॉर्मेशन मिली है बहुत सारी डिस्क्रिपेंसीज है और ऑफिसर को वो डिस्क्रिपेंसीज कंफर्म करना है, तो वो सिचुएशन में सेक्शन 65 ऑडिट या सेक्शन 66 का स्पेशल ऑडिट का यहाँ पे पावर दिया जा सकता है। तो आइदर स्क्रूटिनी करते वक्त सेकंड स्टेप ऑडिट हो जाएगी या फिर डायरेक्ट ऑडिट का ऑर्डर भी दिया जा सकता है। अभी जीएसटी में तीन टाइप के ऑडिट्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सॉरी ऑडिट में जाऊँगा, तीन टाइप के ऑडिट है यहाँ, सेक्शन 65, 66 और सेक्शन 35। लेकिन अब ये तीसरा वाला ऑडिट जो है, लेकिन मई ट्वेंटी टू वाले के लिए ये प्रोविजन पूरी ओमिट कर दी गई है, स्टैट्यूटरी ऑडिट से निकाल दिए गए हैं। ओके, तो री ऑडिट वाला कंसेप्ट है, इसको क्रॉस ही कर देना है, इट्स ओमिटेड। ओके, तो ऑडिट यानी क्या भाई, ऑडिट में स्पेशली क्या होता है, मींस ओके, थोड़ा शब्दों को पढ़ लेते हैं क्योंकि कभी-कभी वर्ड्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। और वैसे तो आप बेटा प्रोफेशनल कोर्स कर रहे हो तो आपको ऑडिट के बारे में पता ही है। Examination of record, returns and other documents maintain और फर्निश बाय रजिस्टर्ड पर्सन, यानी जो आपने रिकॉर्ड्स दिए, ए, ओके वर्ड्स को थोड़ा फोकस करो, आपने जो भी रिकॉर्ड सबमिट किए, जो रिटर्न सबमिट किए या जो भी डॉक्यूमेंट्स आपने सबमिट किए जीएसटी में, इसका यहाँ पे एग्जामिनेशन करना, ओके, वो ऑडिट माना जाएगा, पहला केस। दूसरा, to verify the correctness of turnover declare, taxes paid, refund claim and ITC avail and and to assess his compliance with the provision of law. ये जो है पहले, सबसे पहले तो यहाँ पे ये एग्जामिन करना, ये सभी जो आपने दिए, ओके, रिकॉर्ड्स, रिटर्न और अदर डॉक्यूमेंट, और वो एग्जामिन करते वक्त उसकी करेक्टनेस को चेक करना, उसके टर्नओवर को proper correctness of turnover declare, यानी टर्नओवर डिक्लेयर किया उसका करेक्टनेस देखना, आ, आपके सभी रिकॉर्ड के बेस पे टैक्सेस प्रॉपरली पे हुए क्या, रिफंड प्रॉपरली गया क्या, और इनपुट टैक्स क्रेडिट आपने सही ढंग से लिया क्या, as per the provisions of law. यानी इन शॉर्ट ऑडिट करते वक्त आपको यहाँ पूरे लॉ की जानकारी होना जरूरी है, तो ही आप इस तरह से प्रॉपरली ऑडिट कर सकते हो जो सेक्शन के 213 में डिफाइन किया गया अंडर जीएसटी। चलिए अब यहाँ पे डिपार्टमेंटल ऑडिट और स्पेशल ऑडिट, ओके, यहाँ पे और एक स्टैट्यूटरी ऑडिट, ये तीन टाइप के ऑडिट जीएसटी में होते हैं। सबसे पहले मैं क्या करूंगा कि आपको departmental audit, statute, special audit और सेकंड थर्ड स्टैट्यूटरी ऑडिट से तीनों पढ़ा दूंगा और फिर मैं डिफरेंस बताऊंगा। ओके, डिफरेंस भी बहुत जरूरी है। ये टेबल इतना बेस्ट वे से मैंने चार्ट में अरेंज किया है ना कि अगर आपको डिफरेंस भी पूछ लिया जाए तो आप डिफरेंस भी लिख सकते हो, शॉर्ट नोट पूछा जाए तो फटाफट पॉइंट्स ओके यहाँ पे कवर कर सकते हो और शॉर्ट नोट पूरे मार्क्स ले सकते हो। इसके ऊपर यहाँ पे टाइप्स ऑफ ऑडिट के ऊपर पांच मार्क का एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन यहाँ 2018 में पूछा गया था। ऐसे क्वेश्चंस आ जाए तो मेरा चार्ट डेफिनेटली आपको बहुत हेल्प करेगा। तो यहाँ पे डिपार्टमेंटल ऑडिट यानी क्या, थोड़ा पढ़ लेते हैं, फिर जब मैं कंपैरिजन करूंगा तो और ज्यादा आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखो, ऑडिट अथॉरिटी, द कमिश्नर और ऑथराइज ऑफिसर अंडरटेक द ऑडिट ऑफ रजिस्टर पर्सन, ख्याल रहे।
ये जो डिपार्टमेंटल ऑडिट होगा ये टैक्सेबल पर्सन का नहीं होगा, ये रजिस्टर्ड पर्सन का होगा। मतलब सबसे पहले तो कि ये ऑडिट का पावर उसके अगेंस्ट में ही लिया जा सकता है जो रजिस्टर्ड पर्सन है। पॉइंट नंबर टू, ये ऑडिट कोई सी ए सी एम ए नहीं करेगा, ये ऑडिट जो है कमिश्नर या उसकी ऑथराइज ऑफिसर खुद ऑफिसर ही खुद ऑडिट करेंगे। ओके, इसलिए मैं इसको डिपार्टमेंटल ऑडिट कहता हूँ। ओके, तो यहाँ <clears throat> next, notice to register person given at least 15 days working, okay, at least 15 working days prior to conduct of audit. जब भी कोई अथॉरिटी का ऑडिट करना है तो उस पर्सन को 15 दिन पहले नोटिस दी जाएगी कि हमारे ऑफिसर तुम्हारे प्रीमाइसेस में या तुम्हारे से रिकॉर्ड मंगवाएंगे। दो बातें हो सकती है, आइदर तुम्हारे प्रीमाइस में आ सकते हैं या तुम्हारे से रिकॉर्ड्स मंगवाए जाएंगे, तो रिकॉर्ड्स कंप्लीट करके लॉ ऑडिट करना है और ये डिपार्टमेंटल ऑडिट रहेगा। उसके बाद में ऑडिट पीरियड, इसमें ऑडिट करते हुए कितना पीरियड कवर हो सकता है, हो सकता है अ फाइनेंशियल ईयर, पूरा फाइनेंशियल ईयर कवर हो, या पार्ट देर ऑफ और, और मल्टीपल देर ऑफ। मतलब क्या पूरा फाइनेंशियल ईयर, पूरा एक साल का ऑडिट हो सकता है, या फिर छह महीने का भी हो सकता है, या एक से ज्यादा साल का भी ऑडिट इसमें कर सकते हैं। यानी इसमें ऐसा नहीं है जैसे स्टैट्यूटरी ऑडिट पूरे फाइनेंशियल ईयर का होता है, लेकिन जहां तक ये ऑडिट जो है बेटा, ये ऑडिट तीन महीने का भी हो पाएगा, छह महीने का भी हो पाएगा, कि डिपेंड्स कि यहाँ डिपार्टमेंट कितने, यहाँ उस बंदे का कितना स्क्रूटिनी कर पाएगा। ठीक है, उसके बाद में next place of audit. Sir ये ऑडिट की प्लेस क्या कहाँ रहेगी? ओके, क्या वो ऑफिसर हमारे प्लेस पे आएगी क्या, या हमें रिकॉर्ड जाके देना पड़ेगा क्या? तो बेटा यहाँ जो है प्लेस ऑफ ऑडिट, तो ये place of business of register person भी हो सकता है, या in their offices. In their offices मतलब डिपार्टमेंटल ऑफिस। ओके, डिपार्टमेंट का ऑफिस जो रहेगा तो डिपार्टमेंट के ऑफिस में भी यहाँ ऑडिट हो सकता है। ठीक है, उसके बाद में time limit for completion within, हाँ ऑडिट, ये जो है डिपार्टमेंटल ऑडिट, जनरली ये ऑडिट का एक ऑब्जेक्ट ये रहता है कि आप प्रॉपरली पूरा लॉ फॉलो कर रहे हो क्या, यानी यही एग्जामिनेशन करना, आपने प्रॉपर रिकॉर्ड्स, रिटर्न, डॉक्यूमेंट्स का कंप्लीट किए क्या, प्रॉपरली लॉ फॉलो कर रहे हो क्या, प्रॉपर टर्न और डिक्लेयर कर रहे हो क्या, टैक्सेस पे कर रहे हो क्या। तो एक जनरल ऑडिट होता है, इसमें कोई स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट से नहीं किया जाता है, एक जनरल ऑडिट कि सब कुछ ठीक चल रहा है। ओके, तो आपके रिकॉर्ड बेस होता है, तो यहाँ पे इसको डिपार्टमेंटल ऑडिट कहते हैं। टाइम लिमिट, ये टाइम लिमिट है within three months from the date of commencement, यानी ये ऑडिट जो है आपको तीन महीने में खत्म करना पड़ेगा from the date of commencement. Extension for the six, extension for further six months हो सकता है। ओके, एक्सटेंशन भी आ सकता है। अब कह, क्या कहते हैं वो, तीन महीने from the date of commencement, यानी जिस दिन आपने ऑडिट कमेंस किया वहां से तीन महीने में ये ऑडिट कंप्लीट हो जाना चाहिए। अब कमेंसमेंट ऑफ ऑडिट कब माना जाएगा फिर, shall be the date on which records are made, या अवेलेबल करना, यहाँ वर्ड प्रॉपर नहीं है, अवेलेबल Made available or actual institution of audit at the place of business whichever is later. मतलब क्या, अगर आ, हमारे ऑफिसर आपके प्रीमाइसेस में आके ऑडिट करते हैं, ध्यान सुनिएगा, आपके प्रीमाइसेस में ऑडिट करते हैं तो वो केस में जिस दिन हमारे ऑफिसर ने आपके प्रीमाइसेस में आके ऑडिट चालू किया वहां से तीन महीना, या फिर अगर रिकॉर्ड बुलाए उन्होंने, वो प्रीमाइसेस में नहीं आए, आपसे रिकॉर्ड्स बुलवाए, तो जिस दिन आपने सभी रिकॉर्ड्स अवेलेबल करवा दिए वहां से तीन महीने में वो ऑडिट कंप्लीट कर देंगे। Conduct of audit, okay, register person shall facilitate the verification of accounts and record. हमारा ऑफिसर को आपकी कुछ जिम्मेदारियां बनती है, जब भी आपके अगेंस्ट में ऑडिट किया जाएगा तो हमारे ऑफिसर को आप सभी तरफ से ओके हेल्प करोगे, सभी रिकॉर्ड्स और डॉक्यूमेंट्स और अकाउंट्स आप उनको प्रोवाइड करोगे। Provide information to authority as required and render assistance. ये तीन बातें आपको करना पड़ेगा, नहीं तो हम छोड़ेंगे नहीं आपको। ओके, प्रॉपर ऑफिसर में inform और register person discrepancies notice and register person में फाइल द रिप्लाई. फिर ऑडिट करते वक्त जो भी डिस्क्रिपेंसीज आई वो रजिस्टर पर्सन को बताई जाएगी और वो उसका रिप्लाई ओके यहाँ पे सबमिट करेगा। Audit findings and observation to be intimated within 30 days from the conclusion of audit. और लास्ट जो भी इंपॉर्टेंट है, टैक्स अवॉइडेंस हुआ या रॉन्गली आईटीसी डिटेक्ट हुआ तो सेक्शन 73 74 में फिर नेक्स्ट एक्शन इनिशिएट की जाएगी। मतलब देखो फ्लो कैसा है, ओके फ्लो कैसा है, एक तो डायरेक्ट ऑडिट हो गया डिपार्टमेंटल ऑडिट, या फिर ऐसा हो सकता है कि पहले स्क्रूटिनी हुई, ध्यान से देखिएगा, पहले सेक्शन यानी ऐसा भी फ्लो आ सकता है, पहले सेक्शन 61 में जनरल स्क्रूटिनी हुई आपके रिटर्न, ई वे बिल और जीएसटीआर वन और बाकी सब डेटा को देख के, स्क्रूटिनी में डिस्क्रिपेंसीज पता चली, वो डिस्क्रिपेंसीज को और कंफर्म करने के लिए ऑफिसर ने ऑडिट कर, करवा लिया सेक्शन 65 में। अब ऑडिट में ओके सेक्शन 65 में ऑडिट हुआ, ऑडिट में यहाँ पे कंटिन्यूअस डिस्क्रिपेंसीज मिल रही है, तो फिर और उसमें पता चला है कि भाई टैक्स अवॉइड किया गया या आईटीसी रॉन्गली लिया गया, तो फिर वो 73 74 की प्रोसीडिंग चालू हो सकती है। ओके, तो ये था रिगार्डिंग टू, या डायरेक्ट ऑडिट हुआ, देखो फ्लो कैसा, एक तो स्क्रूटिनी से आए या डायरेक्ट ऑडिट हुआ और ऑडिट में डिस्क्रिपेंसीज पता चले तो 73 74 का एक्शन लिया जा सकता है, क्योंकि नेक्स्ट चैप्टर में 73 74 ही पढ़ाने वाला हूं, तो वहां मैं आपसे ही पूछूंगा कि मैं 73 74 में कैसे आया। बेटा ये फ्लो समझ में आया? अगर आया होगा तो बोलिए यस। जो भी मेरे से कनेक्टेड है डोंट बी डम, ओके कहिए यस सर, या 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 या, वेरी गुड। चलिए अब इसके पॉइंट्स फटाफट याद कर लेना। ओके, ऑडिट अथॉरिटी कौन सी होगी, यहाँ पे notice, audit period, place of audit, time of completion, commencement of audit, conduct of audit, और उसके बाद में discrepancies, findings and tax avoidance. बस ये पॉइंट्स, अगर एक शॉर्ट नोट आई दो तीन मार्क के लिए पॉइंट्स लिखे, बात खत्म। ये हुआ regarding to special departmental audit. अब स्पेशल ऑडिट पढ़ लेता हूँ, फिर हम डिफरेंस देख लेंगे, डिफरेंस में और मजा आएगा आपको। ओके, सो आ जाते हैं स्पेशल ऑडिट पे।
स्पेशल ऑडिट कौन से सिचुएशन में होता है, ये पहला पैराग्राफ बहुत अच्छे से देखना। ड्यूरिंग स्क्रूटिनी, मतलब ये डायरेक्ट आप जाके नहीं कर सकते हो। ड्यूरिंग स्क्रूटिनी, इंक्वायरी, इन्वेस्टिगेशन और any other proceeding, if officer is of opinion that value has not been, okay ये बोल्ड करना, value has not been has not been correctly declared और wrong availment of ITC by registered person. तो आपको पहला डिफरेंस मैं बता देता हूं। ये जो डिपार्टमेंटल ऑडिट है ये कोई स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट से नहीं है, ये कभी भी ऑफिसर जाके डिपार्टमेंटल ऑडिट कर सकता है या फिर सेक्शन 61 से स्क्रूटिनी हो रही है वहां से ऑडिट कर सकता है। ये स्पेशल ऑडिट कब होता है? ये स्पेशल ऑडिट डायरेक्ट नहीं हो सकता है आपके अगेंस्ट में, हाँ डायरेक्ट नहीं हो सकता। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट, आपके अगेंस्ट में कोई स्क्रूटिनी इंक्वायरी चालू हो चुकी है या इन्वेस्टिगेशन, यानी मतलब क्या, आइदर आपके अगेंस्ट में रिटर्न की स्क्रूटिनी चालू हो चुकी है, आपके अगेंस्ट में रिटर्न की स्क्रूटिनी चालू हो चुकी है, या फिर इन्वेस्टिगेशन पावर में, ओके ये जो इन्वेस्टिगेशन पावर है इसके तहत इंस्पेक्शन हो गया है, इंस्पेक्शन इन्वेस्टिगेशन हो गया है, सर्वे हो गया है, यानी कुछ तो भी एक्शन आपके अगेंस्ट में चालू हो चुकी होगी। और एनी अदर प्रोसीडिंग, कोई भी प्रोसीडिंग आपके अगेंस्ट में स्टार्ट हुई होगी तो ही ये पावर यूज की जा सकती है। If officer is opinion that, मतलब वो स्क्रूटिनी, वो इन्वेस्टिगेशन या वो प्रोसीडिंग में ऑफिसर को ऐसा लग रहा है कि भाई ये वैल्यूएशन में बहुत गड़बड़ किया इन्होंने, या रॉन्गली अवेलमेंट ऑफ आईटीसी और कोई एक्सपर्ट्स की जरूरत है, क्योंकि वैल्यूएशन में हो सकता है 110% ऑफ कॉस्ट का है तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन ऑफिसर की बस की बात नहीं है, cost of acquisition, cost of production निकालना या लाइक काइंड और क्वालिटी निकालना, ओपन मार्केट वैल्यू निकालना, ओके, या फिर अदर कंसिडरेशन की फेयर वैल्यू निकालना, ये ऑफिसर के बस की बात नहीं है। और बहुत बड़ी एक बिल्डर है, बहुत बड़ा गड़बड़ करके रखा हुआ है उसने, या गलत आईटीसी ली जिसमें अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स इन्वॉल्व है, जिसमें आ, उनके रिकॉर्ड्स अकाउंट के हिसाब से प्रोविजनल बेसिस पे बहुत सारी एंट्री मारी है और इसके लिए एक्सपर्ट की जरूरत है, लाइक हमारे जैसे सीए और सीएमए, तब ये स्पेशल ऑडिट की पावर ली जाती है। ठीक है,
स्टैट्यूटरी ऑडिट की प्रोविजन अब आपको अप्लीकेबल नहीं है।
थैंक यू, थैंक यू बेटा। <laughs> चलिए चलिए अब थोड़ा एडमिनिस्ट्रेटिव पावर में एक्सेस में आ जाते हैं। एक सेक्शन 71 एक्सेस टू बिजनेस प्रीमाइसेस। अब ये एक्सेस टू बिजनेस प्रीमाइसेस ये एक जनरल पावर है, ये एक्चुअली इन्वेस्टिगेटिव पावर नहीं है। इन्वेस्टिगेटिव मतलब कुछ ढूंढ के निकालना है, कुछ ढूंढ के नहीं चलना है। और ये चलते फिरते आगे भाई देखना है सब कुछ सब ठीक चल रहा है ना, इंडिया में आदत है और कि भाई रास्ते में किसी के घर पे कोई फ्रेंड है, रिलेटिव है, चले गए, सब ठीक चल रहा है ना, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, ऐसा ही ये पावर है सेक्शन 71 का। Access to business premises, officer चलते फिरते चाय पानी लेने आ जाता है। ओके, एग्जाम में मत लिख रहा है चाय पानी लेने आता है, तो ठीक है पढ़ लेता हूँ। अरे यार ये गायब क्यों हो रहा है?
ठीक है। Duly empowered officer can access to any business premises of registered person. ध्यान सुनना, सबसे पहले तो एम्पावर्ड ऑफिसर होना चाहिए, यानी इतना भी इतना इजी नहीं है कि चलते फिरते आ गए। ओके, अगर कोई एक्सेस करने आ रहा है आपके बिजनेस प्रीमाइसेस को, डिस्टर्ब करने आ रहा है, जैसे अभी एक न्यूज़ में जो, जो देख रहा था यहाँ पे कि ये इसके ऊपर कॉन्स्टिट्यूशनली चैलेंज होना चाहिए कि केरला में तुम्हारे बहुत से जो ज्वेलर्स के शॉप है उनके सीसीटीवी कैमरा जो है जीएसटी डिपार्टमेंट से कनेक्ट कर दिए गए, यानी जीएसटी डिपार्टमेंट से ये डिसीजन लिया जा रहा है कि भाई तुम्हारे सीसीटीवी कैमरा लगाए जाएंगे और जीएसटी डिपार्टमेंट से कनेक्ट किया जाएगा और पुलिस डिपार्टमेंट से कनेक्ट किया जाएगा। ये तुम्हारे पर्सनल जो राइट्स है उसके ऊपर उन्होंने एक तरह का अटैक ही कर दिया है यार। ओके, जिसको हम टेक्निकल वर्ड में कहेंगे इन्फ्रिंग, यहाँ पे कि तुम्हारे राइट पूरे इन्फ्रिंग कर दिए गए हैं। तो इन सिचुएशन में यहाँ पे उसके अगेंस्ट में ट्रेडर्स एसोसिएशन ने बहुत बड़ा यहाँ पे क्वेश्चन उठाया है कि बेसिक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट आप कैसे, कैमरा कैसे कनेक्ट कर सकते हो, मेरे बिजनेस को आप कंट्रोल कैसे कर सकते हो, रिकॉर्ड से आप ये करो यार, ये तो तुम वॉच कर रहे हो, गलत है ये, तुम्हारे बेसिक राइट ही हैम्पर हो रहे हैं। ओके, बेसिक राइट ही हैम्पर्ड हो रहे हैं, ठीक है। तो अब जहां तक देखा जाए तो मैं बस ये पॉइंट पे आना चाहूंगा कि ऐसे भी कोई चलते फिरते नहीं आ सकता है तुम्हारे बिजनेस प्लेस पे। तो बिजनेस देखो, इंडिया में डेमोक्रेसी है, तुमको फ्री रखना पड़ेगा बिजनेसमैन को, जो भी ऑफिसर को, गवर्नमेंट को अपना टैक्स कलेक्ट करना है रिकॉर्ड के बेस पे करे, स्क्रूटिनी के बेस पे करे, ओके, ऐसा कंट्रोल और वॉच करके ना करे। तो अब मोदी जी का है थोड़ा ऐसा अप्रोच कि भाई कंट्रोल कर लो, वॉच कर लो, बिजनेस कम्युनिटी से टैक्स ले लो, ओके, बस फ्री किसको छोड़ा है <laughs> यहाँ पे अंबानी अदानी को। ओके, मैं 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 अगेंस्ट में नहीं हूँ भाई, मैं फेवर में हूँ मोदी जी के, बहुत अच्छे डिसीजन है उनके, आर्टिकल 370 का one of the best decision है। ओके, और मैं पाकिस्तान नहीं जाऊंगा, तो <laughs> यहाँ पे जस्ट मजाक कर रहा हूँ। तो यहाँ एक्सेस टू बिजनेस प्रीमाइसेस नहीं, अभी बिजनेस कम्युनिटी को भी थोड़ा मुश्किल जा रही है। ओके, कि यहाँ पे बिजनेस टेलीकॉम सेक्टर एक जगह कॉन्सेंट्रेट कर दिया, जियो सब कुछ लेके गया, ओके, बीएसएनएल लगभग आउट ऑफ मार्केट हो गया है, आइडिया वोडाफोन तो छोड़ दो कि अब उसकी हालत ही खराब हो गई है, ओके, और पूरा बिजनेस कॉन्सेंट्रेट हो रहा है। लेकिन हाँ, मैं ये कहना चाहूँगा कि कुछ डिसीजन यहाँ मोदी जी ने ख्याल देना चाहिए। बाकी बहुत जो 50 साल में कोई नहीं ले पाया आर्टिकल 370 का, वो one of the best decision उन्होंने लिया। तो मैं 50-50 हूँ, ओके, कि यहाँ कुछ बहुत अच्छे डिसीजन, कुछ जहाँ तक है उसमें इम्प्रूवमेंट करना जरूरी है। चलो हम पॉलिटिक्स नहीं डिस्कस करें, हम आगे बढ़ते हैं। ओके, हम यहाँ पे आ, आगे बढ़ते हैं।
चलिए नाउ नेक्स्ट जो है, यहाँ अगर कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन प्रीमाइसेस को एक्सेस कर रहा है तो वो सिचुएशन में वो ऑथराइज पर्सन होना चाहिए और सिर्फ रजिस्टर्ड पर्सन के प्रीमाइसेस को और बिजनेस प्रीमाइस, क्या देखो ये प्लेस ऑफ बिजनेस वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है। प्लेस ऑफ बिजनेस की डेफिनेशन क्या है, जहां आप ऑर्डिनरी बिजनेस करते हो, वेयर हाउस है, स्टोरेज है, एजेंट का प्लेस है, या जहां आप बुक्स ऑफ अकाउंट रखते हो। ओके, तो जनरल एक्सेस हो सकता है। During access PO can inspect books of account. जब हमारा ऑफिसर जनरल इंस्पेक्शन के लिए आएगा, ओके, तो वो जनरल एक्सेस के लिए आएगा, इंस्पेक्शन वर्ड भी गलत है, जनरल एक्सेस के लिए आएगा तो उसको अपने बुक्स ऑफ अकाउंट बता देना, डॉक्यूमेंट्स बता देना, कंप्यूटर प्रोग्राम सॉफ्टवेयर कैसा मेंटेन करते हो, टैली मेंटेन करते हो या दूसरा, या एसआईपी मेंटेन करते हो या ईआरपी मेंटेन करते हो, ओके, जो भी आप थोड़ा बता देना उसको। Person in charge of the premises bound to furnish such documents and officer, okay, और audit to audit party deputed by proper officer to carry out the special audit. Okay, यहाँ पे जो भी हमारा ऑफिसर आएगा या स्पेशल ऑडिट के लिए जो भी हमारे ऑफिस, अ, यहाँ पे टीम आएगी, उनको सभी इंफॉर्मेशन और डॉक्यूमेंट देना जरूरी है। उसके बाद में record covers, records prepared by register person, trial balance, audited financial statement, cost audit report, income tax audit report, other relevant records. Okay, तो ये सब रिकॉर्ड्स आपको देने पड़ेंगे। तो ये जनरल एक्सेस है। तो ये हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव पावर जो है यहाँ खत्म हो जाता है डिस्कशन पूरा। अब थोड़ा इन्वेस्टिगेटिव पावर में होगा। नाम ही ये कहता है कि कुछ तो हमारे पास स्ट्रांग एविडेंस है कि कुछ तो छुपाया गया है और जो छुपाया गया है उसको ढूंढ के निकालना है, उसको कहते हैं इन्वेस्टिगेटिव पावर। ठीक है, तो ये इन्वेस्टिगेटिव पावर जिसमें वर्ड हम यूज करते हैं इंस्पेक्शन, सर्च और सीजर और अरेस्ट। मैंने ये चार्ट में बहुत अच्छे तरह से उसको अरेंज करके दिया है, पर साथ साथ में अगर आप थ्योरी पढ़ लोगे तो मजा भी आ जाएगा। ठीक है ना, आपका ओके यहाँ पे माइंड मैपिंग इतना स्ट्रांग हो जाएगा कि उसका कोई तोड़ नहीं होगा मालिक। ठीक है, तो यहाँ पे इंस्पेक्शन, सर्च, सीजर और अरेस्ट, जिसमें इंस्पेक्शन जो है सेक्शन 67(1 में कवर किया है और सर्च और सीजर 67(2 में कवर किया है और अरेस्ट जो है सेक्शन 69 में कवर किया है। ओके, तो पहले मैं क्या करूंगा, 67(1 पढ़ाऊंगा, ओके, इंस्पेक्शन, ओके, और अब दोनों का एक डिफरेंस समझ लेते हैं भाई। इंस्पेक्शन और सर्च यानी कि इन दोनों में क्या बेसिक डिफरेंस है। सर्च मतलब थोड़ा सीवियर इंस्पेक्शन होता है, जैसा रेड हो गया, उसमें पावर तुम्हारे पास जो है सिर्फ बिजनेस प्लेस की नहीं, कोई भी प्लेस पे आप अटैक कर सकते हो। ओके, दीवार तोड़ सकते हो, छत तोड़ सकते हो। रेड मूवी देखी है ना आपने, ओके, देखना जरूर, मजा आएगा। तो इंस्पेक्शन में थोड़ी उनके पास सीवियर पावर होती है, सॉरी सर्च में, और इंस्पेक्शन में जो है यहाँ पे जनरली प्लेस ऑफ बिजनेस का एग्जामिनेशन होता है और यहाँ मोस्टली रिकॉर्ड्स और एविडेंस ढूंढे जाते हैं ओके, इंस्पेक्शन में। वैसे डिफरेंस मैं क्रिएट कर रहा हूँ, पर दोनों पावर 60-70% सेम है, पर सर्च थोड़ा सीवियर पावर है, रेड है। ठीक है, मीनिंग देखो, act of examine something by proper officer Okay, examine something by proper officer on reason to believe recorded in writing. Uh, मतलब उनके पास कुछ स्ट्रॉन्ग रीजन है बिलीव और उसके लिए वो एग्जामिन कर रहे हैं, उसको हम इंस्पेक्शन या सर्वे कहते हैं। इनकम टैक्स में सर्वे कहते हैं, सर्वे कहते हैं। ये सॉफ्टन प्रोविजन देन सर्च, मतलब सर्च एक सीवियर एक्शन होता है, सर्च एक सीवियर एक्शन, रेड एक सीवियर एक्शन होता है, ये थोड़ा सॉफ्ट होता है। ओके, इसमें मोस्टली एग्जामिनेशन होता है और सर्च में फाइंडिंग समथिंग होता है, मतलब कुछ ढूंढ के निकालना है, दीवार तोड़ दो, छत तोड़ दो, अलमीरा तोड़ दो, क्या तोड़ना है तोड़ दो, ढूंढ के निकालो, चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए। ओके, वो सर्च की पावर होती है। फिर उसमें आपकी तिजोरी तोड़ दो, जो भी है तिजोरी रूम को ढूंढ के निकालो, ओके, तो वो सर्च की पावर होती है। उसके बाद में इंस्पेक्शन में देखो कौन से सर्कमस्टेंसेस में होता है, ये इंपॉर्टेंट है, इस पे सवाल एग्जाम में आ सकते हैं। पहले तो ज्वाइंट कमिश्नर, यहाँ पे रीजन टू बिलीव, ये रीजन टू बिलीव बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसके ऊपर तुम अपील फाइल कर सकते हैं कि भाई तू मेरा इंस्पेक्शन कर रहा है, ओके, अगर उसके पास कोई रीजन टू बिलीव नहीं होगा कि भाई तूने क्यों बिलीव किया कि मैंने कुछ छुपाया हुआ है, ओके, अगर मैंने कुछ छुपाया हुआ है तो क्या रीजन है मुझे पता नहीं, तो मैं अपील अपील में जाऊंगा कि इसके पास कोई ग्राउंड ही नहीं है रीजन टू बिलीव। ओके, तो ऐसे केस में रीजन टू बिलीव बड़ा इंपॉर्टेंट है, दैट टैक्सेबल पर्सन, ट्रांसपोर्टर और वेयर हाउस कीपर। इंस्पेक्शन तीन लोगों का हो सकता है जो एक टैक्सेबल पर्सन है, ख्याल रहे, या रजिस्टर्ड पर्सन वर्ड यूं यूज नहीं किया, ये वर्ड्स पे कभी कभी ध्यान देना। यहाँ वर्ड है टैक्सेबल पर्सन, टैक्सेबल पर्सन का स्कोप बढ़ जाता है, मतलब आप रजिस्टर्ड नहीं भी होगे पर लायबल टू रजिस्टर्ड होगे तो उसका वो भी टैक्सेबल पर्सन में आ जाएगा। ओके, मुझे ये बताओ किसने ये चैप्टर नहीं पढ़ा पर, पर समझ में आ रहा है? ऐसे कितने स्टूडेंट्स हैं जिसने ये चैप्टर नहीं पढ़ा लेकिन समझ में आ रहा है? नालायक को मी बोलते वक्त शर्म नहीं आई क्या? बोला जरा पढ़ के आओ। <laughs> ओके, दो खींच के दूंगा स्क्रीन के बाहर आके, दो खींच के दूंगा नालायक को, पढ़ो ना। आ? और हंस रहे हो। <laughs> ये दे, ये देख नालायक हंस रहे, हा हा करते हैं। <laughs> चलिए सर आप तो गवर्नमेंट जैसा कर रहे हो। हाँ फिर क्या करें, पहले पहले ढूंढ तो लो कि कौन यहाँ पे। <laughs> अच्छा सैटरडे नाइट डिफिकल्ट सर, भूल जाओ। अब देख एग्जाम आ रही है, मैं एक, एक, एक आप सबको बात बता दूं, चार साल आपने मेहनत की है ये कोर्स में, पढ़ाई की है, बहुत से सैक्रिफाई किए है, और आपके एज में तो आपने सीए में बहुत सैक्रिफाई की, यंग एज है आपकी, और इस एज में आपने <clears throat> मुझे पता है बहुत सैक्रिफाई किए है। इसलिए अब ये तीन चार महीना ये फाइनल टचअप है, ये चार महीना अगर आप सीरियसली पढ़ोगे ना तो चार साल की मेहनत वेस्ट नहीं जाएगी। आप यहाँ पे C M A, C M, C A, C M A, C S जो भी कोर्स कर रहे हो बन जाओगे आप। ये फाइनल टचअप जो है ना बहुत अच्छे से करो। ये चार महीना सब भूल जाओ, सब भूल जाओ। हाँ ऐसा होगा कि यार चार साल से पढ़ रहे हैं, अब तो थोड़ा फ्री चाहिए, बस फोर मंथ्स अपने आप को कहना ओनली फोर मंथ्स। जिसने ये आखिरी के तीन चार महीने संभाल लिए ना, जिसने आखिरी के तीन चार महीने संभाल लिए ना, उसकी फ्यूचर फाइनेंशियल लाइफ सेटल हो जाएगी। फाइनेंशियल लाइफ तो सेटल हो जाएगी। मैं आपको ये एश्योरेंस देता हूँ कि ये आपने कोर्स कर लिया तो फाइनेंशियल लाइफ में टेंशन नहीं रहेगा। इसलिए बेटा ये जो तीन चार महीने है जो भी है बेटा, अब वो स्पेसिफिक मत जाओ, ये तीन चार महीने जो है अच्छे से पूरा डिवोशन से टाइम दे दो, मजा आ जाएगा। चार साल की मेहनत पूरी हो जाएगी, आपके मम्मी पापा भी बहुत खुश हो जाएंगे, उन्होंने भी बहुत सैक्रिफाई किया है। ओके, उससे ज्यादा आप बहुत खुश हो जाओगे और आपकी खुशी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो क्योंकि आप खुश तो पूरी दुनिया खुश, आपके मम्मी पापा खुश, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए, तो यहाँ तीन लोगों का इंस्पेक्शन हो, चलो यहाँ पे फटाफट देख लेते हैं। तीन लोगों का इंस्पेक्शन होता है, टैक्सेबल पर्सन, ट्रांसपोर्टर और वेयर हाउस कीपर। यहाँ जहां तक देखा जाए टैक्सेबल पर्सन का इंस्पेक्शन कब होता है, आप पॉइंट वाइज लिख देना, मैंने तीन पार्ट किए, कुछ नहीं है चार्ट को थ्योरी में लिखना मतलब क्या होता है, पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, बात खत्म। तो टैक्सेबल पर्सन का इंस्पेक्शन कब होगा, देखो उन्होंने सर्कमस्टेंसेस भी दिए कि इंस्पेक्शन कब होगा। Suppress any transaction of supply of goods और सर्विस, उसके पास रीजन टू बिलीव है कि इसने कुछ ट्रांजैक्शन तो सप्रेस किया है यार। ओके, सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज, ओके तो यस, यहाँ पे एग्जांपल लो कि आप वी स्मार्ट की वेबसाइट पे जा रहे हो, वी स्मार्ट की वेबसाइट पे ऐसा ऐड चालू है कि भाई वी टॉट यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड स्टूडेंट्स, या किसी और की वेबसाइट पे जा रहे हो और किसी और की वेबसाइट पे तो और ज्यादा भपकर डाला है उन्होंने। ओके, तो यहाँ पे कि भाई दो लाख स्टूडेंट, तीन लाख स्टूडेंट हमने आ, पढ़ा दिए हैं। ओके, पढ़ा दिए मतलब क्या, यूट्यूब पे सब्सक्राइबर है, बोल दिए कि भाई इतना स्टूडेंट हमने पढ़ा दिए। तो जहां तक देखा जाए तो ऑफिसर को स्ट्रांग रीजन है कि यार तुम ऐड कर रहे हो, तुम यूट्यूब पे बता रहे हो, तुम्हारा इकोनॉमिक टाइम्स में फोटो आ रहा है, तुम्हारा इधर फोटो आ रहा है, ओके, तुम्हारा टाइम्स ऑफ इंडिया में फोटो आ रहा है, ओके, मेरे पास स्ट्रांग रीजन है, उसके हिसाब से आपके ट्रांजेक्शन ही नहीं है, रिटर्न ही नहीं है। उसके बाद में next, separate stock in hands, okay, तो आपने आपके पास जो स्टॉक है वो सप्रेस किया, उस पर डाउट है। उसके बाद में क्लेम एक्सेस आईटीसी, आईटीसी आपने ज्यादा क्लेम किया, ऐसा डाउट है, ओके, रीजन टू बिलीव है, या contravene any of the provision of this act to evade the tax, okay, तो ये चार केसेस उसको लग रहे हैं, स्ट्रॉन्ग रीजन टू बिलीव है, तो वो सिचुएशन में आपके अगेंस्ट में जो टैक्सेबल पर्सन है उसके अगेंस्ट में इंस्पेक्शन होगा। ट्रांसपोर्टर और वेयरहाउस कीपर के केस में इंस्पेक्शन कब होगा? Kept goods which have escaped payment of tax, इन लोगों ने ऐसे गुड्स ट्रांसपोर्ट किए या रखे जिसके ऊपर टैक्स छुपाया गया है, या केप्ट गुड्स और accounts in the manner likely to cause evasion of tax, या फिर ऐसे गुड्स और अकाउंट्स उन्होंने छुपा के रखे हैं जो टैक्स इवेजन से कनेक्टेड है, तो वो सिचुएशन में इंस्पेक्शन किया जाएगा। Inspect the place of business of taxable person, transport, warehouse के पास। ये सेक्शन 67(1 में इंस्पेक्शन जो होगा वो आपका कोई भी प्लेस का नहीं होगा, आपके जो प्लेस ऑफ बिजनेसेस है उसका ही होगा, यानी आपके रेसिडेंस का, घर का नहीं होगा इसमें। ओके, सर्वे आपके प्लेस ऑफ बिजनेस पर ही होगा। हाँ, सर्च होगा तो वो छोड़ेगी नहीं, आपका फार्म हाउस, आपका घर, आपका बिजनेस प्लेस, आपका इंडिया में, इंडिया के बाहर, सब सब ढूंढ के निकालेंगे, सब ढूंढ के निकालेंगे। ठीक है, तो ये जो था रिगार्डिंग टू इंस्पेक्शन। अब देखो सेक्शन 67(1 जो है वो इंस्पेक्शन की पावर प्लेस ऑफ बिजनेस की देता है। तो आगे एक सेक्शन 68 है, ये भी इंस्पेक्शन की पावर देता है। और ये 68 बताओ क्या था, देखता हूं किसको क्लिक होता है। सेक्शन 68 क्या था, पढ़ना मत, बताओ क्या था जो इंस्पेक्शन की पावर देता है, कोई बता पाएगा? देखता हूं किसको क्लिक हुआ, कोई नहीं बता रहा है। अरे नालायक को ईवे बिल का टाइटल याद आ रहा है क्या? ईवे बिल के चार्ट का टाइटल देखो, ईवे बिल के चार्ट का टाइटल सेक्शन 68 रीड विद रूल 138। नहीं ना, ईवे बिल का देख 68 याद करो ना, जाओ ईवे बिल का टाइटल ही है। तो यहाँ सेक्शन 68, ओके, ये देखो ना यहाँ पे गुड्स इन मूवमेंट टाइट, अरे टाइटल देख के आप लिख रहे हो गुड्स इन मूवमेंट। ओके, तो सेक्शन 68 वो इंस्पेक्शन गुड्स इन मूवमेंट, यानी जब गुड्स ट्रांजिट में हो उसका इंस्पेक्शन होता है, जो ईवे बिल के थ्रू किया जाता है, जो ईवे बिल के थ्रू चेक किया जाता है। तो दो इंस्पेक्शन की पावर है, एक प्लेस ऑफ बिजनेस जो 67(1 में है और एक ड्यूरिंग मूवमेंट इंस्पेक्शन का पावर है जो सेक्शन 68 में है, जो यहां से जन्म होता है ईवे बिल का कि भाई ड्यूरिंग मूवमेंट हम इंस्पेक्शन कौन से डॉक्यूमेंट पे करें, तो वो डॉक्यूमेंट होता है ईवे बिल। ओके, कन्वेंस का, कन्वेंस का इंस्पेक्शन किया जाएगा और वो ईवे बिल होता है। आई होप यू अंडरस्टूड। तो ये था बेटा यहाँ पे 67(1। उसके बाद में सेक्शन 67(2, ओके, 67(2 जो है ये पावर है सर्च की, जो यहाँ attempt to find something, discover evidence of crime by careful examination of place, person, subject, जो जो भी मिलता है सबका केयरफुल एग्जामिनेशन होगा। कुछ तो क्राइम किया है ये कंफर्म है। यहाँ इंस्पेक्शन में ऐसा नहीं कि क्राइम किया ही होगा, बट रीजन टू बिलीव है कि किया, किया हो सकता है। ओके, पर यहाँ पे ओके क्राइम किया ये कंफर्म हो गया, यहाँ थोड़ा कंफर्मेशन होता है कि बंदे ने क्राइम तो किया, ढूंढ के निकाल, चाहे कुछ भी हो जाए। ओके, तो यहाँ पे <clears throat> उसको कहते हैं रेड। ये थोड़ा सीवियर पावर होती है। यहाँ रिक्वायरमेंट सर्च वारंट चाहिए, जब भी रेड करना हो तो सर्च वारंट चाहिए जो ज्वाइंट कमिश्नर या above rank of officer, above rank officer issue करेगा। Before start of search, search warrant आपको बताना है, तो कोई भी रेड करने आए तो सबसे पहले सर्च वारंट, आप रेड मूवी देखो, जरूर देखो, उससे आप सीखोगे, कुछ सीखने लायक मूवी है। तो पहले सर्च वारंट दिखाया जाता है, फिर एक लेडी ऑफिसर भी होती है साथ में, उसके बाद में टू इंडिपेंडेंट विटनेस भी होते हैं। देखो उसमें विटनेस भी बताया गया, डायरेक्टर की बहुत अच्छा स्टडी था रेड पे, दो विटनेसेस भी होते हैं, बुलाए जाते हैं गांव के, और पंचनामा किया जाता है, sign by owner witness containing list of goods और डॉक्यूमेंट सीज, उसका जो भी गुड्स सीज होता है उसका एक पंचनामा भी किया जाता है। उसके बाद में पावर क्या होती है, ऑफिसर की पावर क्या होती है और आपके राइट्स क्या होते हैं रेड के केस में। सर्च एंड सीजर और detention of goods liable to confiscation. अब क्या रहा है, ये इंस्पेक्शन चार केस में होता है, ये चार केस में इंस्पेक्शन होता है, याद ही है। सर्च कब होता है, जब ऐसा कोई गुड्स है जो लायबल टू कॉन्फिस्केशन है। अब आपका सवाल होगा कि सर ओके कब कहा जाएगा कि गुड्स लायबल टू कॉन्फिस्केशन है, जिसके लिए मैं आगे जब offence prosecutions and penalty chapter पढ़ा होगा उसमें मैं स्पेशल यहाँ पे ओके डिस्कशन करूंगा कि कब बोला जाता है goods liable to confiscation. Okay, तो हम 130, 132 की प्रोविजंस भी देखेंगे। ओके, उसमें मैं पढ़ा होगा, नीचे मैंने थोड़ा बहुत लिया है कि कॉन्फिस्केशन कब बोला जाएगा, सर्कमस्टेंसेस की गुड्स लायबल टू कॉन्फिस्केशन मैंने लिया है, लेकिन मैं आपको डिटेल में ओके आगे पढ़ा होगा। तो सर्च का एक्शन तभी होगा okay when goods liable to confiscation होता है, ठीक है। आ, या फिर आपके डॉक्यूमेंट्स, बुक, थिंग्स जिसको वो भी सर्च किए जाते हैं और सीज किए जा सकते हैं। उसके बाद में ब्रेक या ओपन द डोर, अलमीरा, बॉक्स वगैरह, seal premises if access denied. Okay, कोई अगर प्रीमाइसेस में आपको एक्सेस नहीं, जैसे कोई पूजा रूम है, खबरदार पूजा रूम में कोई नहीं जाएगा, तो फिर वो प्रीमाइसेस को सील कर दिया जाता है कि ठीक है हमको नहीं जाने दे रहे क्या पूजा रूम में या टेम्पल में, तो सील कर दो इसको फिलहाल। ओके, उसके बाद में right to safeguard of person, आपके क्या राइट्स है? Seize goods document not to be retained beyond necessary period. It should be returned within 30 days of issue of show cause notice or within 6 months from the seizure. अगर कोई डॉक्यूमेंट सीज कर लिया होगा, ओके, तो शो कॉज नोटिस के तीन तीस दिन में रिटर्न कर देना चाहिए, या 6 months from the date of seizure, whichever is later. Extension for further 6 months. Photocopies of document can be taken by person. Inventory of seized goods to be made by a proper officer. ये था regarding to search and seizure. एक जनरल डिस्कशन मैंने यहाँ लिया। और अरेस्ट, ओके, देखो अरेस्ट पर्सन का होता है, तो यहाँ पे पर्सन का अरेस्ट, यहाँ पे देखो power commissioner who has reason to believe can authorize the arrest of taxable person, transporter या warehouse keeper where person accused of offences specified under section, यहाँ सेक्शन डाल दो 132। ओके, सेक्शन 132 के ऑफेंसेस बहुत अच्छे से पढ़ोगे आपको 132, मजा आएगा आपको ऑफेंसेस का, जो आप जनरली यहाँ छोड़ देते हो। तो 132 के ऑफेंस है और tax amount involve is more than 2 CR होगी, ये इंपॉर्टेंट है। ओके, ऑफ कुछ स्पेसिफाइड ऑफेंस है जो सेक्शन 132 के है और जहां अमाउंट जो है 2 सीआर से ज्यादा है तो अरेस्ट हो सकता है। और अरेस्ट करने के लिए अदर ऑफिसर हेल्प करेंगे, क्योंकि जीएसटी ऑफिसर अरेस्ट करने जाएगा तो उसके पास तो गन नहीं होती है, उनको ही गायब कर दिया जाएगा, इसलिए पुलिस की हेल्प लिया जा सकता है, कोई गवर्नमेंट ऑफिसर की हेल्प यहाँ पे लिया जा सकता है। ये तो हमने सेक्शन देख लिया, सेक्शन 67, 68, 69 और सेक्शन यहाँ पे 72। सर 70, 71 कहाँ गया? ओके, अब आपका सवाल होगा कि सेक्शन 70 और 71 क्या, 71 तो ऊपर देख लिया ना बेटा, ये वाला, ये वाला सेक्शन, ठीक है, 71 और यहाँ पे 72। हाँ चलो आ जाए। एक थोड़ा मैं डिस्कशन करना चाहूंगा कुछ टर्मिनोलॉजी में, डिटेंशन, सीजर, कॉन्फिस्केशन, समन और अरेस्ट। ठीक है, देखो जब भी, अब देखो, पहले तो देख लेते हैं, यहाँ पे आपके गुड्स होते हैं, बुक्स होते हैं, कंप्यूटर्स और अदर मटेरियल होते हैं, पर्सन होता है जो ऑफेंस करता है, ट्रांसपोर्टर होता है तो ट्रांसपोर्टर में गुड्स और कन्वेंस होते हैं, ट्रांसपो-, ट्रांसपोर्टर खुद होता है, वेयरहाउस के केस में गुड्स होते हैं, ओके, उसमें नॉर्मल गुड्स और हेवी गुड्स होते हैं और वेयरहाउस कीपर होते हैं। तो देखो इसमें पर्सन कौन, टैक्सेबल पर्सन, ओके, ये, अ, ट्रांसपोर्टर और वेयरहाउस कीपर, ये पर्सन होते हैं और उसके साथ साथ बाकी गुड्स और अदर मटेरियल होते हैं। अगर एक्शन डिटेंशन की हो, पहला एक्शन ले लो डिटेंशन की, मतलब डिटेंशन यानी क्या, डिटेंशन यानी not allowing the owner to get access of the goods by legal order और नोटिस। मतलब क्या, ओके, अभी सीज नहीं कर रहे हैं, ओके, सीज नहीं कर रहे, गुड्स को बाजू में रखो और कोई इसको हाथ नहीं लगाएगा, यानी जस्ट केप्ट असाइड, ओके, और ओनर को ये कहा जाएगा कि रुको, इसको हाथ नहीं लगाओगे जब तक हमारी परमिशन या ऑर्डर नहीं आती है, उसको डिटेंशन कहते हैं। यानी softer than seizure, softer than seizure. Detention किसका किसका हो सकता है, गुड्स का डिटेंशन हो सकता है, बुक्स का भी डिटेंशन हो सकता है, आपके कंप्यूटर अदर मटेरियल का भी डिडक्शन, डिटेंशन हो सकता है, यहाँ कन्वेंस का भी डिटेंशन, हाँ, पर जहां तक है पर्सन, पर्सन का डिटेंशन नहीं होता, उसका डायरेक्ट अरेस्ट होता है। ओके, तो जो थिंग्स है, गुड्स है, कंप्यूटर है, बुक्स है, कन्वेंस है, ओके, या वेयरहाउस में गुड्स है, उनके डिटेंशन हो सकते हैं, पर्सन के डिटेंशन नहीं होते। सीजर, अब सीजर ये एक्शन कब ली जाती है, act of taking own something और समवन बाय फोर्स थ्रू लीगल एक्शन, मतलब आपसे एक सिंपल वर्ड में छीन लेना। ओके, डिटेंशन है ना, छीन नहीं लेना, अलग रखना। ओके, कन्वेंस को चल बाजू में खड़ा हो जा, डिटेंशन हुआ, गुड्स को बाजू में रखो, डिटेंशन हुआ। ओके, और सीजर मतलब आपसे छीन लेना चीजें, ओके, फोर्सफुली छीन लेना, ओनरशिप आपकी रहेगी, ठीक है, आपसे छीन ली गई, पर हमारे जब्ती होगी, जब्ती एक स्पेसिफिक वर्ड है, जब्ती, जब्ती होगी। ओके, गुड्स छीन के लेके आ गए, पर ओनर तुम भी हो, अभी एक्शन लेना बाकी, ओनरशिप तुम्हारी है। Okay, made only of inquiry और इंस्पेक्शन। और ये सीजर तब होगा जब कोई इंस्पेक्शन हो गया और गुड्स को पता लिया, छीन के रख दिया, डिटेन भी नहीं, छीन के रख लिया, जब्ती कर दी, उसके ऊपर सील लगा दिए, वो रेड कलर की सील वगैरह आप देखते हो, वो सब कुछ लगा दिया, उसको कहते हैं सीजर, उसको कहते हैं सीजर। पर खास बात क्या है, ओनरशिप अभी भी ओनर की रहती है सीजर के केस में। मैनर ऑफ रिलीज, अब आपका ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकता है सवाल। अगर कोई गुड सीज कर लिया गया और वो रिलीज करवाना है तो तीन केसेस में वो रिलीज हो सकता है। ओके भाई, कौन सी तीन केसेस में वो रिलीज हो सकता है? पहला, प्रोविजनल बेसिस पे, मतलब आपने, आप गए सर, ओके, आपने सील कर दिया, गुड्स को सीज कर दिया, उसको सब रेड वो सील लगा दिए, सर मुझे गुड्स की डिलीवरी देना है सर, अर्जेंट है, नहीं तो मेरा कस्टमर चले जाएगा, बड़ा कस्टमर है सर यहाँ पे, और अगर मैं नहीं दे पाया विद इन टाइम तो फ्यूचर में मेरा बिजनेस हैम्पर हो जाएगा सर, प्लीज रिलीज कर दो। <clears throat> ऑफिसर कहता है ठीक है, प्रोविजनल बेसिस पर रिलीज करते हुए एक बॉन्ड और सिक्योरिटी दे देता हूँ, बॉन्ड दे दे और अमाउंट हम बताएंगे इतनी सिक्योरिटी दे दे, गुड्स को लेके जा। ओके, और उसका टैक्स, इंटरेस्ट और पेनल्टी जो हम तेरे को मांग रहे हैं उतना दे दे, यानी पेमेंट, तू टैक्स, इंटरेस्ट और पेनल्टी पे कर दे या उतनी सिक्योरिटी हमें दे दे, ओके, और गुड्स रिलीज कर ले, तो प्रोविजनल बेसिस पर रिलीज अलाउड है। दूसरा, actual return of goods, if notice is issued within six month, Issue of notice within 6 month. If no notice is issued in 6 month then all such goods shall be returned. हाँ, अब देखो जब भी कोई गुड्स सीज हो जाता है तो उसके 6 महीने के अंदर केस को यहाँ पे केस स्टार्ट करनी पड़ती है। इंस्पेक्शन हुआ, सीज हो गए, पर अब क्या 6 महीने के अंदर नोटिस तो दो यार। ओके, अगर 6 महीने के अंदर नोटिस नहीं आती है तो फिर ऑटोमेटिकली गुड्स रिलीज हो जाते हैं। ओके, जो एक्सटेंशन फर्दर 6 मंथ्स रहेगा, सुनिए ध्यान से, जो एक्सटेंशन फर्दर 6 मंथ रहेगा। और disposal of goods by proper officer as notified by government. Okay, और ख्याल रहे पेरिशेबल हजार्डियस गुड्स हो गए, स्टोरेज स्पेस नहीं होगा, डिप्रिसिएशन इन वैल्यू होगा या अदर कोई भी रीजन होगा तो ऑफिसर उसको डिस्पोज कर देगा, अपना पैसा रिटर्न करके बाकी का पैसा आपको रिफंड कर देगा। तो ये रिलीज ऑफ गुड्स। अब देखो डिटेंशन हो गया, सीजर हो गया, नेक्स्ट कॉन्फिस्केशन। पहली बात तो पहला सवाल, सर गुड्स का कॉन्फिस्केशन होगा? यस। ओके, कॉन्फिस्केशन जो गुड्स का होगा, बुक्स का कॉन्फिस्केशन नहीं हो सकता। सीज कर सकते हैं बुक्स को, पर कॉन्फिस्केशन नहीं हो सकता। कंप्यूटर का कॉन्फिस्केशन नहीं हो सकता, पर्सन का कॉन्फिस्केशन नहीं हो सकता। हाँ, कन्वेंस का हो सकता है, कन्वेंस का कॉन्फिस्केशन यहाँ पे हो सकता है। ओके, और गुड्स का हो सकता है। इन सिंपल वर्ड कन्वेंस और गुड्स का कॉन्फिस्केशन होता है। कॉन्फिस्केशन मतलब ओनरशिप गवर्नमेंट की हो जाती है। कॉन्फिस्केशन एक वर्ड में समझाओ क्या, तो जहां ओनरशिप ट्रांसफर टू गवर्नमेंट, लिखना हो तो लिख देना। कॉन्फिस्केशन मतलब ownership transfer to government, ownership transfer to government. What is the difference between seizure and confiscation? Seizure यानी जब्ती, लेकिन ओनर अभी उसकी ओनरशिप अभी भी ओनर के पास है, सिर्फ जब्ती हुआ है। और कॉन्फिस्केशन मतलब क्या कि गुड्स की ओनरशिप अब गवर्नमेंट की होगी। इसलिए जब ओनरशिप शिफ्ट होती है तो सिर्फ गुड्स की या कन्वेंस की होती है, बुक्स की नहीं होती। बुक्स की ओनरशिप कैसे शिफ्ट होगी, पर्सन की ओनरशिप कैसे शिफ्ट होगी, कंप्यूटर अदर मटेरियल की ओनरशिप कैसे शिफ्ट होगी? इसलिए ये सिर्फ गुड्स और कन्वेंस को लगता है। ओके, कौन कौन से केस में कॉन्फिस्केशन होगा आगे ऑफेंस और प्रोसिक्यूशन चैप्टर में पढ़ा होगा, लेकिन समझ लो। Goods supplied received in contravention of this act leading to tax evasion. किसी भी तरह से आपने गुड्स को सप्लाई किया, गुड्स को सप्लाई किया या गुड्स रिसीव किया in contravention of this act, तो वो लायबल टू कॉन्फिस्केशन हो जाते हैं और उसका कॉन्फिस्केशन की एक्शन होती है जहां ओनरशिप गवर्नमेंट की हो जाती है। Second, unaccounted goods. Third, supplied goods liable to tax without applying for registration, बिना रजिस्ट्रेशन के सप्लाई कर दिया, या contravention of any provision to evade the tax. तो ये चार केसेस में ओके आपके गुड्स कॉन्फिस्केट हो सकते हैं जहां ओनरशिप जो है गवर्नमेंट को ट्रांसफर होती है। जनरली ऐसा होता है कि पहले सीज किया जाता है और सीजर के बाद वो कॉन्फिस्केशन होता है। ओके, जब ये चार केसेस प्रूव हो जाती है, पर यस कॉन्फिस्केशन गुड्स और इसका होगा। समन, समन क्या होता है? समन सेक्शन 70, 70 रह गया था जो मैंने यहाँ ले रहा हूँ। समन मतलब कभी कोई इंक्वायरी करनी है, डायरेक्टर को बुलाना है, मैनेजर को बुलाना है, किसी और को बुलाना है, एग्जामिनेशन ऑन ओथ करना है, तो समन दिया जाता है। A person issued a summon is legally bound to attend in person or representative, bound in state truth of the supplier uh, on suppliers matter. कभी कभी ट्रांसपोर्टर को समन दिया जाता है, वेयरहाउस कीपर को समन दिया जाता है, और लास्ट में अरेस्ट। अरेस्ट हम ऊपर देख चुके हैं। अरेस्ट, अरेस्ट ये पर्सन का होता है, कॉन्फिस्केशन ये गुड्स का होता है, और अरेस्ट ये पर्सन का होता है। अरेस्ट कब होता है हम ऊपर देख चुके हैं। इस तरह से हमारा ये चार्ट जो है ओके कंप्लीट होता है। अगर आप इसको ध्यान से पढ़ो तो मजा आ जाएगा। ओके, तो अब आपके कोई डाउट हो गए तो मैं डाउट ले लेता हूँ। चलो